Hello students and Jai Hind. I welcome you all to Magnet Brains. My name is Prateek Mishra and हम लोग आज के लेक्चर में History class 12th, उसकी पहली किताब और उसका आखिरी चैप्टर या आखिरी थीम, उसके अपने डिस्कशन को कंटिन्यू करेंगे। लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने भगवान बुद्ध का किस तरीके से एनलाइटनमेंट हुआ था, किस तरीके से सिद्धार्थ गौतम गौतम बुद्ध बने थे, उसके बारे में हम लोगों ने बातचीत करी थी। उसके बाद में बुद्धिस्ट टीचिंग के बारे में हमने बातचीत करी थी, बुद्धिस्ट संघ के बारे में हम लोगों ने बातचीत करी थी और उसके बाद में फिर किस तरीके से ये एक्सपेंशन होता चला गया, क्या वो रीजंस थे जिसके कारण वो एक्सपेंशन हुआ, वो सब देखा था। एंड चैत्य का जो कंसेप्ट था वो समझते हुए हम लोगों ने सेक्रेड बुद्धिस्ट साइट्स कौन-कौन सी इंडिया में मेजर हैं उस पर अपनी बातचीत को खत्म किया था। आज के लेक्चर में हम लोग अपना जो स्तूप वगैरह का कंसेप्ट है, बुद्धिस्ट स्तूपा का कंसेप्ट, उसके साथ में हम लोग अपनी बातचीत को शुरू करेंगे। हम लोग पहले ये देखेंगे कि बुद्धिस्ट स्तूप होते क्या हैं, क्यों बनाए जाते थे, और उसके बाद में उसके आर्किटेक्चर के बारे में हम लोग कुछ बातचीत अपनी करेंगे एंड फर्दर उससे रिलेटेड जो भी टॉपिक्स वगैरह उनको आगे सब्सिक्वेंटली डिस्कस करेंगे। So without any further ado here we begin. तो जो आज का हमारा पहला टॉपिक है वो यह है कि आखिर ये जो स्तूप थे वो बनाए क्यों जाते थे। हम लोगों ने काफी देर से बातचीत करी कि भाई बुद्धिस्ट स्तूप हम लोग पढ़ेंगे, सांची के स्तूप के बारे में कुछ बातचीत भी करी थी शुरुआत में, आ, इसके पहले वाले सब्सिक्वेंट लेक्चर्स वगैरह में। अब सवाल एक जो उठता है कि आखिर बौद्धों ने स्तूप बनाए क्यों, स्तूप बना के उनको मिला क्या, ये स्तूप का कंस्ट्रक्शन जो है आखिर बौद्ध करते क्यों थे। तो इसका जवाब यह है कि स्तूप वगैरह बनाए जाते थे ताकि भगवान बुद्ध के जो भी रेलिक्स वगैरह हैं, चाहे उनके बॉडीली रिमेन्स हैं, उनके शरीर के कुछ बचे हुए जो हिस्से हैं, चाहे तो वो हो जाएं, चाहे उनके द्वारा इस्तेमाल की गई जो चीजें वगैरह हैं, उन सबको प्रिजर्व किया जा सके। स्तूपों में उनको बरी कर कर या फिर किसी जगह पर उन सामानों को रखकर, चाहे भगवान बुद्ध के बचे हुए अवशेष हों, चाहे भगवान बुद्ध ने अपने जीवन काल में जिन चीजों का इस्तेमाल किया था, उन सबको आप एक जगह रखो और उसके ऊपर से आप स्तूप वगैरह बनाकर आप उसको प्रिजर्व कर लो ताकि वो सुरक्षित रहे, संरक्षित रहे। इस लॉजिक के बेसिस पर स्तूप वगैरह जो है इनका कंस्ट्रक्शन या फिर इनका निर्माण किया जाता था। तो अगर आपसे यह सवाल पूछा जाए कि बौद्ध जो है वो स्तूप बनाते क्यों थे, जवाब क्या हो गया, भगवान बुद्ध के जो रेलिक्स हैं, और रेलिक्स में क्या-क्या आ जाती हैं, उनकी बॉडीली रिमेन्स वगैरह, उनका जो जो भी उनके बचे आ, उनके शरीर के बचे हुए अवशेष वगैरह थे, चाहे आपके बाल हो गए, चाहे आपकी हड्डियां हो गई, इस तरीके से जो भी आपका रेलिक्स बचा हुआ था वो, और इसके अलावा भगवान बुद्ध ने अपने जीवन काल में जिन भी चीजों का इस्तेमाल किया था, जो भी उनके सामान का वो इस्तेमाल करते थे, क्योंकि वो सारा का सारा सामान बौद्धों के लिए तो बहुत पवित्र है ना, तो उस सबको प्रिजर्व किया जाए। प्रिजर्व करने का तरीका क्या है, किसी एक जगह पे आप उसको रखो और उसके ऊपर से आप स्तूप बना दो, तो स्तूप बना दोगे उसके अंदर वो अपना संरक्षित रहेगा, इस तरीके से वो प्रिजर्व हो जाएगा। और ये जो आप, या फिर इस तरह से बोल सकते हैं कि किसी एक जगह पर आपने सामान वगैरह को रखा और उसके ऊपर आपने एक मोल्ड बना दिया अपनी तरफ से। एक हम लोगों ने ये देखा था पास्ट लेक्चर में कि अगर आप किसी जगह को डिस्टर्ब नहीं करो तो मिट्टी उसके ऊपर एक मोल्ड अपने आप बना देती है कई सौ सालों में, और उसको फिर आप लेयर को फिर खोदते हो तो आपको सामान मिलता है, उससे पता चलता है कि ह्यूमन एक्टिविटी वगैरह थी। एक ये लोग यहां पे क्या कर रहे हैं, अपनी तरफ से एक सामान वगैरह रखा हुआ है और उसके ऊपर कंस्ट्रक्शन कर दिया एक इस तरीके के शेप में कि वो मोल्ड जैसा जो है आपको देखने को मिल रहा है। ये मोल्ड क्या कहलाया, फिर बाद में इस मोल्ड को जो है स्तूप कहा गया।
हालांकि ऐसा नहीं था कि बौद्ध जो है उन्होंने एकदम से आउट ऑफ नोवेयर उनको कहीं से पता चल गया कि इस तरीके से सामान रख के इसके ऊपर इस सेमी सर्कुलर तरीके का आप मोंड जैसा स्ट्रक्चर बना दो और इसको स्तूप बोल दो और ये इस तरीके से जो है अपने को प्रिजर्व करना है, ये नहीं हुआ था। स्तूप बनाने की जो प्रैक्टिस थी वो बौद्धों के पहले से चली आ रही थी। हिंदुस्तान में या इंडियन सब कॉन्टिनेंट की अगर आप बात करोगे तो यहां पर ये जो स्तूप इरेक्ट करने की जो प्रोसेस है, स्तूप बनाने की जो ये प्रैक्टिस है, जिसमें आप क्या कर रहे हो, एक सेमी सर्कुलर फैशन की बिल्डिंग बना रहे हो, ये काफी पहले से जो है एग्जिस्ट करती थी इंडिया में, बुद्धिज्म के पहले से ये चीज हो रही थी। मगर क्योंकि बौद्धों ने इतने ज्यादा स्तूप बनाए और क्योंकि उनको भगवान गौतम बुद्ध की जिंदगी के साथ जोड़ा गया, इस चक्कर में हुआ यह कि कालांतर में स्तूप और बुद्धिज्म जो है आपस में एक दूसरे के साथ इंटरमिंगल्ड हो गए। जैसे हम लोग आज की तारीख में बात करते हैं, हिंदुस्तान की जब भी बात आती है या बॉलीवुड की जब भी बात आती है तो लोग उसको हिंदुस्तान के साथ में जोड़ लेते हैं, तो आपस में काफी इंटरमिंगल्ड हो गया है। इसी तरीके से आपके जो स्तूप वगैरह हैं, ये स्तूप क्योंकि इतने ज्यादा मात्रा में बुद्धिज्म में स्तूप वगैरह का कंस्ट्रक्शन हुआ कि आज अगर आप ये बोलोगे स्तूप तो आपके दिमाग में बुद्धिज्म आएगा और बुद्धिज्म की बात करोगे तो आपके दिमाग में स्तूप आएगा। हालांकि ये प्रक्रिया या जो प्रैक्टिस थी स्तूप बनाने की बुद्धिज्म से पहले की थी, उसके पहले से स्तूप वगैरह इरेक्ट किए जा रहे थे, मगर बौद्धों की अगर बात की जाए तो वो इसको एक नई हाइट पर लेकर गए, जमकर जो है आपने कंस्ट्रक्शन किया, खूब सारे स्तूप बनाए। अल्टीमेटली नतीजा ये निकल कर आया कालांतर में आपकी जो ये स्तूप इरेक्ट करने की जो आपकी प्रक्रिया है या जो प्रोसेस है ये बुद्धिज्म के साथ में जुड़ गई और आज की तारीख में आप स्तूप बोल लो तो बुद्धिज्म और बुद्धिज्म बोल लो तो स्तूप एक दूसरे के साथ में वो जुड़ गए। मगर स्तूप बनाने की ये प्रक्रिया जो है ये बौद्धों की शुरू की हुई नहीं थी, ये इसके पहले से इंडिया में एग्जिस्ट करती थी। चलें जी आगे बढ़ते हैं। अब क्योंकि ये जो स्तूप है आप बेसिकली इसमें भगवान बुद्ध के रेलिक्स रख रहे हो, या तो उनके बचे हुए अवशेष हैं, उनकी हड्डियों को रखा जा रहा है, उनका जो भी शरीर के आपके पास में अवशेष बचा हुआ है, या तो आप स्तूप में उसको प्रिजर्व कर रहे हो, या भगवान बौद्ध के इस्तेमाल की गई चीजों को, यानी कि जो कपड़े पहनते थे उनको रखा जा रहा है, जो चप्पलें, चप्पल तो खैर होती नहीं थी, जो खड़ाऊ पहनते थे उनको आप रख रहे हो, उसके अलावा जो भी वो सामान वगैरह का इस्तेमाल खाने पीने के लिए जो बर्तनों का इस्तेमाल करते थे वो हो गए, या कोई और चीज हो गई, जो भी चीजें भगवान बुद्ध के द्वारा इस्तेमाल की जाती थी, जिसपे बैठते थे वो चटाई हो गई, इस तरीके की चीजें आप स्तूप वगैरह बना के उसके अंदर रखकर आप प्रिजर्व कर रहे हो। और ये सारा का सारा जो सामान है वो सेक्रेड है, क्योंकि भगवान बुद्ध से रिलेटेड है तो वो सारा का सारा सामान पवित्र हो गया। अब क्योंकि ये पवित्र सामान आपने स्तूप के अंदर रखा है तो पूरा का पूरा जो स्तूप है उसको आप फिर उसकी पूजा करने लगे, उसको आप पवित्र मानने लगे। एंड अल्टीमेटली वक्त के साथ में स्तूप जो है वो भगवान बुद्ध का और बुद्धिज्म का जो है बौद्ध धर्म का एक प्रतीक बन गया। जब आप ये बोलते हैं स्तूप या फिर जब आप ये बोलते हैं बौद्ध धर्म तो आप आपस में एक दूसरे को जोड़ सकते हैं। स्तूप देख के आपको समझ में आ जाता है कि ये बौद्धों का कुछ है। तो ये जो भगवान बुद्ध का या बौद्ध या बुद्धिज्म या बौद्ध धर्म का जो प्रतीक के तौर पर जो आपका स्तूप निकल कर आया है वो इसीलिए आया है क्योंकि इसमें आपने भगवान बुद्ध से रिलेटेड इंपॉर्टेंट चीजों को जो आपके लिए पवित्र थी उनको आपने प्रिजर्व किया और उनके प्रिजर्वेशन के कारण पूरा का पूरा स्तूप आपने जो है अपने लिए पवित्र मान लिया। अब अगर आप एक बुद्धिस्ट टेक्स्ट है जिसको हम लोग कहते हैं अशोक वंदना, इसकी अगर आप इसके अनुसार आप चलें, एक बुद्धिस्ट टेक्स्ट जिसको अशोक, जिसका नाम अशोक वंदना है, उसमें यह लिखा गया है कि सम्राट अशोक ने यह किया था कि भगवान बुद्ध की के जो भी रेलिक्स वगैरह थे, उनकी जो भी अवशेष वगैरह थे और उनके इस्तेमाल किया गया जो भी सामान वगैरह था, उसके उन्होंने कई सारे छोटे छोटे हिस्से किए और उन फिर उसके बाद में ऑर्डर ये किया कि जितने भी आपके इंपॉर्टेंट टाउन है, जितने भी इंपॉर्टेंट शहर हैं, वहां पर इन सामानों को लेकर जाया जाए, थोड़ी थोड़ी मात्रा में जो हिस्सा किया है, और वहां पर इन सामानों को प्रिजर्व करते हुए इन सबके ऊपर जो है स्तूप वगैरह का कंस्ट्रक्शन करवाया जाए। कई लोग तो ये बोलते हैं कि इन्होंने चौरासी हजार स्तूप बनाने का जो है ऑर्डर दिया था, मगर ये बात थोड़ा सा एक्सेगरेटेड लगती है क्योंकि इतने तो शहर आज भी हिंदुस्तान में देखने को नहीं मिलते जितने स्तूपों का निर्माण करने के लिए उन्होंने तब बोल दिया। तो ये थोड़ा सा एग्जैगरेटेड लगता है, मगर फिर भी ये बात तय है, इस बात के एविडेंस है कि सम्राट अशोक ने ये जो भगवान बुद्ध के जो उनके टाइम में जो भी रेलिक्स वगैरह थे, जो भी अवशेष थे और जो भी उनका इस्तेमाल किया गया सामान था, उसके कई सारे छोटे छोटे हिस्से किए और ये ऑर्डर तो जरूर दिया था कि जाके अलग अलग इंपॉर्टेंट शहरों में लेकर जाइए और वहां पर इनके ऊपर इनको प्रिजर्व करने के लिए स्तूप बनाइए और बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार करिए। ये बात तय है, ये सम्राट अशोक ने कहा था। अशोक वंदना से भी पता चलता है और भी आपके पास में दूसरे एविडेंसेस हैं जो इस बात को प्रमाणित करते हैं। तो सम्राट अशोक ने क्या किया, ये सामान वगैरह जो भी था इसके टुकड़े, इसके छोटे छोटे हिस्से करके अलग अलग इंपॉर्टेंट शहरों में भेजा और बोला कि इनके ऊपर स्तूप बनाए जाएं। Second century before common era आते आते आप ये देखते हैं देखते हैं या फिर ये पाते हैं कि जो इंपॉर्टेंट शहर उस वक्त के हुआ करते थे या फिर जो इंपॉर्टेंट आपके रास्ते हुआ करते थे, वहां पर जो आपके कुछ टाउन्स वगैरह पड़ते थे उन पर जो है आपको स्तूप वगैरह देखने को मिलते हैं। भारत हो गया, सांची हो गया, सारनाथ हो गया, हर जगह पर जो है आपको स्तूप वगैरह जो है देखने को इरेक्टेड मिलते हैं। Second century before common era आते आते ये सारी चीजें जो है हो जाती हैं। चलें जी आगे बढ़ते हैं। अब जो नेक्स्ट सवाल आता है वो ये है कि ये स्तूप बनाए कैसे गए थे, इनके लिए पैसा किसने दिया, इनके लिए रिसोर्सेज वगैरह कहां से आए। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, how were stupas build, अब हम लोग थोड़ा सा इस पर बातचीत करेंगे। स्तूप वगैरह जो भी हैं, खासतौर पे जो सांची का स्तूप है, वहां पर जो रेलिंग्स वगैरह बनी हुई हैं, उन रेलिंग्स वगैरह की अगर आप बात करोगे तो वहां पर इंस्क्रिप्शंस वगैरह बने हुए हैं और उन इंस्क्रिप्शंस वगैरह से हमको पता चलता है काफी उन डोनेशंस के रिकॉर्ड्स के बारे में जिनकी मदद से इस स्तूप को बनाया गया था या फिर उसकी बिल्डिंग को बनाने के बाद में उसका डेकोरेशन वगैरह जो है किया गया था। तो कहां से आपको अंदाज पता चलता है कि ये स्तूप वगैरह बनाने के लिए रिसोर्सेज कहां से आए थे? वहां पर जो आपकी रेलिंग्स हैं, वहां पर जो पिलर्स वगैरह हैं, खासतौर पर सांची के जो स्तूप हैं उसकी बात हम लोग कर लेते हैं, वहां पर बाकायदा डोनेशंस के जो रिकॉर्ड्स वगैरह हैं उनको इरेक्ट किया गया है। तो वहां से अपने को पता चलता है कि ये बिल्डिंग बनाने के लिए और बाद में फिर डेकोरेट करने के लिए ये पैसा वगैरह कहां से आया। अगर आप मेजर डोनर्स की बात कर लेते हैं तो जो आपके किंग्स वगैरह थे, शतावना हो गए या फिर बाकी जो हो गए, इन लोगों ने काफी डोनेशंस वगैरह दिए थे। इसके अलावा आपकी जो काफी सारी गिल्ड्स वगैरह हुआ करती थी, जो हम, हमने लास्ट लेक्चर्स में देख रखा है प्रीवियस लेक्चर्स में कि आपके कुछ व्यापारियों का समूह हो गया या फिर कुछ मर्चेंट्स का आपका पूरा समूह हो गया, वो अपने आप को एक गिल्ड्स वगैरह में ऑर्गेनाइज कर लेते थे, एक टीम में ऑर्गेनाइज कर लेते थे ताकि ज्यादा मात्रा में अच्छा व्यापार कर सकें, उसको बोला जाता था गिल्ड्स। तो ये जो गिल्ड्स वगैरह थी ये लोग भी काफी ज्यादा मात्रा में जो है धन वगैरह दान किया करती थी। जैसे कि आइवरी वर्कर्स हैं, हाथी दांत पे काम करने वालों की आपकी जो टीम है वो हो गया, या वो जो गिल्ड हो गई वो हो गया, उन्होंने फाइनेंस किया है। सांची का जो गेटवे है, सांची में अंदर की तरफ जाने के जो चार आपको रास्ते देखने को मिलते हैं, आगे जब हम लोग बातचीत करेंगे तब हम लोग पढ़ेंगे इसके बारे में। सांची के स्तूप में अंदर जाने के चार गेटवे हैं, ये जो चार गेट्स वगैरह हैं, अब इनको जो फाइनेंस किया गया, इनको बनाने में जो पैसा लगा है उसमें से एक हिस्सा जो है इन आइवरी वर्कर्स का भी था, हाथी दांत पे काम करने वालों का अपना पूरा का पूरा गिल्ड था, उन लोगों ने दिया है। इसी तरह जो छोटे छोटे आपके जो सामान्य लोग हैं, महिला पुरुष हैं, जो आपका काम करने वाले लोग हैं, जो आपका लोअर क्लास के लोग कह सकते हैं, मिडिल क्लास के लोग कह सकते हैं, इन्होंने हजारों की संख्या में जो है, हंड्रेड्स की संख्या में जो है डोनेशन वगैरह किए थे। तो बहुत से आपके अननोन मैन एंड वुमेन है, उनकी मदद से भी जो है आपको इसके इनके बारे में पता चलता है और इनकी ऑक्यूपे कई बार आपको यह भी पता चलता है उनका जो नाम है वो लिखा हुआ है, कहां से वो आए थे वो भी लिखा हुआ है, और क्या वो ऑक्यूपेशन करते थे वो भी लिखा हुआ है। इससे भी आपको एक अंदाजा लगता है कि छोटे से छोटा व्यक्ति भी जो है उतनी श्रद्धा भाव से जो भी वो डोनेट कर सकता था वो करता था। तो इन सबका भी जो डोनेशन है वो आपको देखने को मिलता है। और इसके अलावा आपके जो भिक्खूज हैं और भिक्खुनीज वगैरह हैं, इनको भी जो दान में चीजें वगैरह मिलती थी उसकी मदद से ये इन स्तूपों के या फिर इन मॉन्यूमेंट्स के कंस्ट्रक्शन वगैरह में ये इन लोगों ने भी जो है काफी मात्रा में कॉन्ट्रीब्यूट किया है। तो अगर आप ये पूछेंगे कि how were these stupas build, तो इसके दो मतलब बनते हैं। एक तो ये कि बनवाने के लिए पैसा कहां से आया और दूसरा ये बनता है कि भाई बनाया कैसे गया। तो बनवाने के लिए पैसा कैसे आया, डोनेशन और सारी चीजें, उसके बारे में हम लोगों ने बात करी। अब बनाया कैसे गया, किस तरीके से कंस्ट्रक्शन किया गया, किस तरीके से आर्किटेक्चर किया गया, उसके बारे में अब हम लोग बातचीत करेंगे। तो जो नेक्स्ट हमारा टॉपिक आता है वो है स्ट्रक्चर ऑफ स्तूपा। यहां पर अब हम लोग स्तूप किस तरीके से बनाया गया था, उसका क्या स्ट्रक्चर था, उसके क्या क्या अलग अलग एस्पेक्ट थे, उसमें क्या क्या पोर्शन थे, क्या क्या पार्ट्स थे, सबके बारे में हम लोग बातचीत करेंगे। तो जैसा कि हम लोगों ने अभी बात करी थी कि स्तूप वगैरह जो हैं ये प्री बुद्धिस्ट हैं, भगवान बुद्ध के पहले से जो है स्तूप वगैरह इंडिया में बनाए जा रहे थे, मगर अल्टीमेटली भगवान बुद्ध के टाइम पीरियड में और उसके बाद में स्तूप का कंस्ट्रक्शन बुद्धिस्ट ने इतने बड़े लेवल पर किया कि बुद्धिज्म के साथ में स्तूप जो है वो जुड़ता चला गया। आज की तारीख में अगर आप स्तूप की बात करोगे तो आपके दिमाग में भगवान बुद्ध या फिर बुद्धिज्म आता है, या फिर बुद्ध और बुद्धिज्म की बात करोगे तो दिमाग में स्तूप आता है। वो इतना इंटरचेंजेबली एक दूसरे के साथ में मिक्सअप कर गए। तो स्तूप का अगर आप बेसिक बात करो कि स्तूप जो शब्द है इसका मतलब क्या है, तो, तो स्तूप जो शब्द है या स्तूपा जो स्तूप स्तूपा तो हम लोग इसको इंग्लिश में लिखते हैं, हिंदी में अगर आप बात करोगे तो स्तूप पढ़ते हैं। स्तूप या फिर जो इंग्लिश में स्तूपा है ये संस्कृत के श, का ये संस्कृत का शब्द है और इसका मतलब होता है हीप। हीप यानी कि अगर आपने कहीं पर कुछ चीजों को इकट्ठा करके रख दिया, किसी भी चीज को अगर आप इकट्ठा करके रख दोगे तो मोर और लेस वो कुछ इस तरीके के सेमी सर्कुलर या, या आपका जो शेप है इसमें इकट्ठा होता चला जाता है। ये जो सेमी सर्कुलर शेप है या फिर ये हेमिस्फेरिकल शेप जो है इसमें वो इकट्ठा होता चला जाता है और इसको हम लोग कई बार मोंड भी बोल देते हैं, कई बार इसको हम लोग हीप भी बोल देते हैं। तो स्तूप जो है बेसिकली एक संस्कृत का शब्द है जिसका मतलब होता है हीप। अब शुरुआती जब स्तूप बनना शुरू हुए थे, शुरुआती जब स्तूप बनना शुरू हुए थे तो बेसिकली सेमी सर्कुलर हुआ करते थे। इस तरीके से सेमी सर्कुलर स्ट्रक्चर अगर आपने बना दिया जो हीप की तरह दिख रहा है, कहीं पे इकट्ठे की हुई, इकट्ठा करके रखी हुई चीजों की तरह दिख रहा है, तो उसको आपने स्तूप बोलना शुरू कर दिया। और ये जो सेमी सर्कुलर आपका स्ट्रक्चर निकल कर आता था स्तूप का, इसको बोला जाता था अंडा। ठीक है, जो वो जो हम लोग एग के लिए शब्द इस्तेमाल करते हैं हिंदी में अंडा, वो शब्द हम लोग स्तूप के लिए भी इस्तेमाल करते थे। स्तूप का बेसिकली मतलब क्या होता है, लिटरल मतलब की अगर आप बात करोगे तो वो होता है हीप। शुरुआत में जब स्तूप वगैरह बनना शुरू हुए तो इस तरीके से सिंपल आपके सेमी सर्कुलर शेप में बनाए जाते थे। बाद में वक्त के साथ में ये जो सेमी सर्कुलर पोर्शन आपका इतना इतना बनता था स्तूप का, जब स्तूप में और भी चीजें जुड़ती चली गई, पहले तो सिर्फ इतना सा बना के छोड़ देते थे, मगर बस मगर जब बाद में और ज्यादा कॉम्प्लेक्स होता चला गया, इसमें और ज्यादा सोफिस्टिकेशन आता चला गया, तब ये जो पर्टिकुलर सेमी सर्कुलर शेप है, इस, इस, इसके अलावा भी स्तूप में और भी बहुत सारी चीजें जोड़ी गई थी, मगर जो ये सेमी सर्कुलर शेप है इसको फिर हम लोगों ने बाद में अंडा बोलना शुरू कर दिया। धीरे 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 ये और ज्यादा कॉम्प्लेक्स होता चला गया, होता चला गया, और इसमें आपके राउंड शेप्स और स्क्वायर शेप्स को फिर शामिल किया गया, इनकी बहुत बढ़िया सिमेट्री बनाई गई और काफी सारे जो है चीजें जोड़ी गई, तो उन सबका फिर आपको असर देखने के लिए मिलता है। उसके बारे में भी हम लोग बातचीत करेंगे जब हम लोग फोटोग्राफ देखेंगे। तो ये जो आपका लाइन इस्तेमाल की गई है कि धीरे धीरे it evolved into a more complex structure balancing round and square shapes, इसको समझने के लिए हमको आ, पहले स्तूप का फोटोग्राफ देखना पड़ेगा, हमको समझना पड़ेगा कि स्तूप एक्चुअल में दिखता कैसा है, और उसके बाद में, आ, में हम लोग फिर आगे बातचीत। तो स्तूप की अगर हम लोग बातचीत कर लें इसके अलग अलग पोर्शंस के साथ में, तो ये उसका एक लेबल डायग्राम है। सांची का जो स्तूप है उसके साथ में हम लोगों ने आ, ये उसका बेसिकली लेबल डायग्राम है। थोड़ा सा हमको समझना पड़ेगा। तो जब, जैसा कि मैंने कहा कि जब स्तूप बनना शुरू हुए थे, एक तो स्तूप जो है वो प्री बुद्धिस्ट है, मगर बौद्धों ने भी जब शुरुआती स्तूप बनाए थे तब वो बस इस तरीके से आपके एक हीप जैसे या सेमी सर्कुलर शेप के हुआ करते थे, जिसको अंडा बोला जाता था। वक्त के साथ में ये काफी ज्यादा सोफिस्टिकेट होता चला गया, इवॉल्व होता चला गया, और जब तक सांची का ये स्तूप बनकर तैयार हुआ तो स्तूप में ये सेमी सर्कुलर पोर्शन के अलावा और भी बहुत सारी चीजें जोड़ी जाने लगी थी। उनके बारे में हम लोग थोड़ी सी बातचीत कर लेते हैं, फिर हम आगे बढ़ेंगे। तो ये वो वाला आपका सेमी सर्कुलर पोर्शन आ गया जो शुरुआत में सिर्फ वही हुआ करता था, तो इसको बोला जाता था अंडा। अंडा के ऊपर अब यहां पर एक बालकनी जैसा आपका जो ये शेप जो है वो भी लगना शुरू हो गया था। जब तक सांची का स्तूप बनकर तैयार हुआ तब तक ये सारी चीजें जुड़ गई थी। तो अंडे के ऊपर ये आपका एक इस तरीके से एक बाउंड्री वॉल, एक इस तरीके से बालकनी जैसा एक पर्टिकुलर स्ट्रक्चर बनके लगने लगा था, जिसको बोला जाता था हर्मिका। ये जो आपका ये इस तरीके से आपने बालकनी बनाई है जिसमें आप खड़े हो सकते हो अंदर, इसको हर्मिका बोला जा रहा है। अब हर्मिका के बीच में यहां पर इस तरीके से एक आपका पिलर वगैरह बना हुआ है जिसको नाम दिया जाता था यष्टि, और यष्टि के ऊपर एक अम्ब्रेला जैसा, एक या फिर एक से ज्यादा अम्ब्रेला जैसे स्ट्रक्चर्स लगे रहते थे जिसको बोला जाता था छतरी। याद रखिएगा इसको क्या किया जा रहा है, ये आपका सेमी सर्कुलर पोर्शन है, एक बार बनाते हुए चलते हैं साथ में। ये आपका स्तूप का सेमी सर्कुलर पोर्शन है जिसे आपने अंडा बोल दिया। अंडा के ऊपर आपने क्या किया, एक बालकनी जैसा स्ट्रक्चर बना दिया है, इसको क्या बोला जा रहा है, इसे बोला जा रहा है हर्मिका। हर्मिका के बीच में से इस तरीके से एक आपका पोल जैसा या पिलर जैसा कुछ बनाया जा रहा है, इसे बोला जा रहा है यष्टि, और इसके ऊपर एक या एक से ज्यादा अम्ब्रेला जैसे स्ट्रक्चर्स लगाए जा रहे हैं जिसको बोला जा रहा है छतरी। इन सबके क्या मतलब होते हैं वो बताऊंगा अभी, मगर ये अपने को ध्यान रखना है, ये होता है छतरी। अच्छा जी, अब इसके चारों तरफ जिस तरीके से हम लोग मंदिर में परिक्रमा वगैरह करते हैं उस तरीके से स्तूप के या फिर अंडे के चारों तरफ परिक्रमा करने के लिए ऊपर की तरफ में एक पाथ बनाया गया था जिसको बोला जाता था प्रदक्षिणा। उसके बाद में फिर आपका ये और ये जो आपके दो बाउंड्री वॉल्स हैं इनको बोला जाता था वेदिका। आ, वेदिका के ऊपर का जो ये स्ट्रक्चर आपको देखने को मिल रहा है इसे बोला जाता था मेधी। और ये जो रास्ता है नीचे वाला, ऊपर वाले को प्रदक्षिणा बोलते थे, और ये जो नीचे वाला रास्ता है इस जिसमें आप चक्कर लगा सकते हो इसे बोला जाता था पाठ या पाठास, ठीक है जी। और ये जो अंदर जाने का रास्ता है, ये जो गेट वगैरह बने हुए हैं, इनको बोला जाता था तोरण द्वार या फिर तोरणास। ये इतने जो है कुछ मेन मेन आपके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आपको स्तूप के बारे में ध्यान रखना है। क्या क्या, सबसे पहले आपका जो ये मेन जो पोर्शन है इसको अंडा बोल दिया। अंडे के ऊपर फिर आपने एक इस बालकनी जैसा स्ट्रक्चर बना दिया जिसको आपने नाम दे दिया हर्मिका। हर, हर्मिका में से एक पोल जैसा स्ट्रक्चर बन रहा है, निकल कर आ रहा है, जिसको बोला जाता था यष्टि। और यष्टि के ऊपर एक अम्ब्रेला या फिर एक से ज्यादा अम्ब्रेला जैसी चीजें लगी रहती थी जिसको बोला जाता छतरी। अब इसके चारों तरफ चक्कर लगाने का एक, आ, लगाने के लिए ये जो पहला वाला आपका पोर्शन है इसको कहा जाता था प्रदक्षिणा। प्रदक्षिणा के बाद में आपने एक बाउंड्री वॉल बनाया है और उसके बाद में दूसरा बाउंड्री वॉल बनाया है। उनके बीच का जो पोर्शन है उसे बोला जा रहा है पाठ। आ, इसके लिए आ, और इस पूरे स्तूप में अंदर एंटर करने के लिए चार आपके गेट्स हैं, दो यहां पर है, तीसरा ये है और चौथा ये है। ये चारों डायरेक्शन से चार गेट्स हैं, जिसका मतलब ये है कि आप किसी भी तरफ से अंदर आ सकते हैं। इसका एक सिंबॉलिक मतलब है कि ईश्वर तक किसी भी रास्ते तक रास्ते से पहुंचा जा सकता है। इस पर्टिकुलर एंट्रेंस को या फिर इस द्वार को बोला जाता था तोरण द्वार, इंग्लिश में इसको तोरणा तोरणा बोल दिया है। ये जो बाउंड्री वॉल है इसको कहा जाता था वेदिका, और वेदिका के ऊपर का जो ये पोर्शन है इसको, ये जो ये वाला जो पोर्शन है वेदिका की बाउंड्री वॉल के ऊपर वाला जो पोर्शन है इसको बोला जाता था मेधी। ये आपके कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं जिनको अपने को ध्यान रखना है और इन्हीं के बारे में भी हम लोग थोड़ी सी बातचीत करेंगे। तो ये सांची स्तूप का एग्जांपल लेके स्तूप के जो मेन मेन पोर्शन थे या मेन मेन पार्ट्स थे उसकी बात कर ली। अब ये सांची स्तूप का टॉप व्यू है। यहां पर एक लाइन आई थी कि ये जो है शुरुआत में आपका बहुत ज्यादा सिंपल हुआ करता था, बाद में ये कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर बनता चला गया जिसने राउंड और स्क्वायर शेप्स को बैलेंस किया। इसका मतलब थोड़ा सा हम लोग यहां पर समझते हैं। देखिए ये जो है आपका सांची स्तूप का जो है टॉप व्यू है, अगर आप ऊपर से देखोगे यहां पर आपको स्क्वायर शेप देखने को मिल रहा है, फिर राउंड शेप्स देखने के लिए मिल रहे हैं। तो राउंड और स्क्वायर शेप्स की सिमेट्री बहुत बढ़िया तरीके से बैलेंस की गई है। हर तरीके के जो आपके राउंड और स्क्वायर शेप है इनका इस्तेमाल किया गया था। और ये एक आपने सिर्फ एक सिंपल डायग्राम दूर से बना के बताया कि स्तूप किस तरीके से दिखता है। अब ये पिलर्स नहीं है, ये आपके अंदर एंटर करने के चार गेट हैं। ये आपका ऊपर जो है पूरा उस तरीके से आपका स्ट्रक्चर जो बना हुआ है, हम लोगों ने भी बातचीत करी है। यहाँ पर पह, आ, ये पहली बाउंड्री वॉल बनी हुई है, दूसरी बाउंड्री वॉल बनी हुई है। ये सारा का सारा जो है सांची का स्तूप का जो है मेन स्ट्रक्चर है। तो याद रखना है अपने को, जब अपन लोग अंडा बोलते हैं तो अंडे का मतलब क्या होता है, ये वाला पोर्शन। जब अपन हर्मिका बोलते हैं इसका मतलब ये जो ऊपर का इलाका है वो हो गया। यष्टि का मतलब इसमें से निकला हुआ ये पिलर, उसके ऊपर लगी हुई छतरी। ये जो आपका पहला वाला पाथ है, अंडे के जस्ट बाद वाला पाथ जिसमें आप चक्कर लगा सकते हो, इसको इसमें भी देख लेते हैं। अंडे के जस्ट बाद वाला बात पाथ, ये जो आपकी बाउंड्री वॉल दिख रही है उसके और अंडे के बीच में जो पोर्शन है, जो यहां पर आपको क्लियर समझ में आ रहा है, ये वाला पाथ, इसको बोला जाता था प्रदक्षिणा। इसे याद रखिएगा, पाठ में और प्रदक्षिणा में कंफ्यूज मत करिएगा। ये आपका प्रदक्षिणा हो गया। इसके बाद वाला पोर्शन एंटर करने के बाद और पहले आपका जो ये सेकंड बाउंड्री वॉल है उसके बीच का जो ये पोर्शन है जिसमें आप वॉक कर सकते हो, उसको पाठाज या फिर आ, आ, या फिर आपका जो पथ है वो कहा जाता था। इसके बाद में ये जो बाउंड्री वॉल लगाई गई है इसे वेदिका बोला जा रहा है। इसके ऊपर का जो पोर्शन है उसे मेधी बोल दिया और अंदर एंटर करने के जो गेट्स वगैरह इनको बोल दिया तोरण द्वार या फिर तोराणा। चलें जी, ये इसका डिटेल स्ट्रक्चर है। दूर से देखने पर ये कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिलता है। टॉप से अगर देखोगे तो ये इसका प्लान बनकर तैयार होता है, जिसमें आपके स्क्वायर और राउंड शेप्स वगैरह को बढ़िया तरीके से बैलेंस किया गया। अब इन्हीं के बारे में हम लोग थोड़ी सी बातचीत करते हैं कि इन सारे अलग अलग नामों का सेंस क्या बनता है, ठीक है। तो जैसा कि हम लोग कह रहे थे कि स्तूप वगैरह जो है बहुत कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर बनता चला गया, जिसमें आपके राउंड और स्क्वायर शेप्स को बैलेंस किया गया। उसका मतलब मैंने अभी आपको बताया कि स्क्वायर और राउंड शेप्स दोनों का इस्तेमाल किया गया। तो अंडा जो आपने एक बार बना दिया, सबसे पहले आपने स्तूप बनाना शुरू किया तो अंडा बनाकर तैयार किया, उसके ऊपर आपने एक बालकनी जैसा स्ट्रक्चर बनाया जिसको बोला गया हर्मिका। और ये क्या रिप्रेजेंट करता था? ये रिप्रेजेंट करता था एडोब ऑफ गॉड्स, यानी कि ईश्वर यहां पे बैठे हुए हैं रिप्रेजेंटेटिव फॉर्म में। और यहां से पूरा जो आपका स्तूप को अगर आप दुनिया मान लेते हैं तो ऊपर से बैठकर यहां से सबको ऑब्जर्व कर रहे हैं। तो आपने पहले बना दिया स्तूप का अंडा, अंडे के ऊपर आपने बालकनी जैसा स्ट्रक्चर बना दिया जैसे नाम दे दिया हर्मिका। और हर्मिका का क्या रिप्रेजेंटेशन है, वो क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? ईश्वर का घर, यहां से, या फिर अबोर्ड ऑफ गॉड्स, इसका मतलब क्या हो गया, ईश्वर यहां से बैठकर अगर आप पूरे स्तूप को ब्रह्मांड या दुनिया मान लें तो यहां से सबको ऑब्जर्व कर रहे हैं। चले जी, हर्मिका में से फिर आपका वही जो मैंने बताया कि एक आपका मास्ट या फिर एक पिलर निकल कर आता था जिसको यष्टि बोलते थे, और उसके ऊपर आपने छतरी लगा रखी है। चारों तरफ आपने ये जो रेलिंग लगा रखी है, चारों तरफ आपने ये जो रेलिंग लगा रखी है जिसको हम लोग वेदिका बोल रहे हैं, ये बेसिकली क्या रिप्रेजेंट कर रही है कि इसके अंदर का जो स्तूप का इलाका और इसके बाहर की जो आउटर दुनिया है, ये उसका सेपरेशन नहीं दिखा रही। ये सिर्फ आपको ये नहीं बोल रही कि यहां पर आपका स्तूप खत्म हो जाता है, ये साथ ही साथ इस चीज का भी रिप्रेजेंटेशन है कि इसके बाहर जो है आपकी एक अलग दुनिया है और इसके अंदर जो है ये आपका स्पिरिचुअल स्पेस है, यहाँ ये भगवान बुद्ध की पवित्र जगह है और इसका एक स्पिरिचुअल सिग्निफिकेंस है। तो ये जो आपकी वेदिका है, वेदिका बेसिकली क्या कर रही है, वेदिका सेपरेट कर रही है सेक्रेड प्लेस को, जिसको पवित्र माना गया है सेक्युलर वर्ल्ड से, जहां पर आप हर तरीके की एक्टिविटीज कर सकते हो। सेक्रेड स्पेस में आपसे खास तरीके से की जो है एक्टिविटीज की उम्मीद की जाती है। भगवान बुद्ध से रिलेटेड जो पूरी आपकी एक्टिविटीज वगैरह बुद्धिज्म में डेवलप हुई, जब आप स्तूप पर जाते हैं तो किस तरीके से करते हैं, एग्जैक्टली उसी तरह से जब आप मंदिर में जाते हैं जिस तरह से आप एक्टिविटीज वगैरह करते हैं, उसी तरीके की एक्टिविटीज आपने जो भी स्तूप से रिलेटेड है वो इसके अंदर करनी है, और वेदिका के बाहर आपका सेक्युलर वर्ल्ड है, वहां पर आप जो करना चाहें वो कर सकते हैं। तो ये जो चीज है इसमें, ये जो आपका पर्टिकुलर बाउंड्री वॉल बना के आपने बेसिकली इस चीज को इंडिकेट किया है कि इसके अंदर आप आ गए, जब आप स्तूप के अंदर हैं तो फिर आपसे खास तरीके के कंडक्ट की उम्मीद की जाती है, और इसके बाहर सेक्युलर वर्ल्ड है, जो आप करना चाहें वो आप कर सकते हैं। चलें जी आगे बढ़ते हैं। तो ये जो है ये हमारे स्तूप के बेसिक फीचर्स हो गए जो अपने को ध्यान रखने हैं, और ये उनका थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन हो गया। अब आप अगर शुरुआती स्तूप्स की बात करें, एकदम अर्ली फेज में जब स्तूप वगैरह बने थे तो वो स्तूप आपको देखने को मिलते हैं सांची में और भारहुत में। जब इनको शुरुआत में बनाया गया था, ये इनफैक्ट याद रखिएगा सांची का भी जो स्तूप बनकर तैयार हुआ है ये एक बार में पूरा नहीं बना था, पहले थोड़ा सा बना था, उसके बाद उसमें फिर कुछ और चीजें जोड़ी गई, फिर और कुछ चीजें जोड़ी गई, और ऐसे करते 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 आपने ये स्ट्रक्चर जो है कॉम्प्लेक्स किया है। तो ये इसको ध्यान रखिएगा। सांची, अगर आपसे ये पूछा जाए कि ये पूरा का पूरा जो सांची का स्तूप है एक बार में बना के खड़ा कर दिया था, जवाब है नहीं। पहले प्लेन स्ट्रक्चर बना, वक्त के साथ में उसमें कॉम्प्लेक्सिटीज आती चली गई थी और होते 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 अल्टीमेटली वो इस तरीके से आपका इतना कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर बनकर तैयार हुआ है। तो शुरुआती स्तूप चाहे सांची में बने हो चाहे भारहुत में बने हो, ये प्लेन थे, इनके चारों तरफ आपकी स्टोन की रेलिंग्स वगैरह बनी हुई थी और अंदर आने के गेटवेज वगैरह थे। और गेटवे वगैरह जो थे इनके ऊपर आपको अच्छी खासी जो है नक्काशी और का, काम वगैरह देखने के लिए मिलता था। चार आपके गेट्स बनाए गए थे जो चार पॉइंट से एंटर करने के लिए थे। शुरुआत से ही जब ये गेट लगते थे तब इन गेट्स वगैरह में आपको काफी ज्यादा नक्काशी और काफी ज्यादा काम देखने को मिलता था। गेट अच्छे से डेकोरेट किए जाते थे, मगर जो मेन स्तूप था वो प्लेन था, उसके ऊपर आपने वो आ, उसके ऊपर आपने बाकायदा वो बालकनी नहीं बनाई थी, उसके ऊपर फिर आपने वो पिलर नहीं, आपने उसके ऊपर वो मैस्ट नहीं लगाया था, चारों तरफ आपने बाकी सारी चीजें नहीं करी थी, ये सब बाद में किया गया था। शुरुआत शुरुआत में जो आपके स्तूप वगैरह बने हैं उसमें क्या कहानी थी, वो एकदम प्लेन हुआ करते थे, बस आपने चारों तरफ स्टोन की रेलिंग्स वगैरह लगाई हुई थी प्रदक्षिणा वगैरह बनाने के लिए, पाथ बनाने के लिए और सेक्युलर वर्ल्ड से उसको अलग करने के लिए मेन स्तूप को। और दूसरा आपके चार गेट हुआ करते थे जिनके ऊपर आपने अच्छे से जो है नक्काशी या कारीगरी किया करती थी। वर्शिपर्स क्या किया करते थे, वर्शिपर्स या फिर जिनको भगवान बुद्ध की पूजा अर्चना करनी है स्तूप में आके, वो लोग ईस्टर्न गेटवे से एंटर करते थे। जो पूर्व से आपका गेट था वहां से एंटर करते थे और जो आपका अंडा था उसके चारों तरफ प्रदक्षिणा में या फिर पाथ में वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव करते थे। घड़ी के साथ की जो दिशा है इस तरीके से जो है आप क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव करते थे। ईस्टर्न डायरेक्शन से या ईस्टर्न गेट से आप एंटर किए, उसके बाद आप क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जो है मूव करते हुए मूव करते थे और इस तरह से मूव करते थे कि मूव करते वक्त आपका जो ये स्तूप है वो आपके सीधे हाथ की तरफ में रहे और इस तरीके से आप सूरज की जो चाल है उसको इमिटेट किया करते थे। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसके ऊपर एमसीक्यू आया हुआ है। आप ये आपका स्तूप हो गया, स्तूप में आप कैसे एंटर कर रहे हो, आप ईस्ट से एंटर कर रहे हो और किस तरह से मूव कर रहे हो, आप क्लॉकवाइज आप मूव कर रहे हो इस तरीके से कि आपका जो ये स्तूप है वो आपके सीधे हाथ की तरफ रहे। और ऐसा करते वक्त आप बेसिकली क्या बता रहे हो, आप सूरज की जो चाल है, जो सूरज का उदय होने से लेकर डूबने तक का या आपका उदय होने से लेकर अस्त होने तक का जो पूरा का पूरा मूवमेंट होता है आप उसको इमिटेट कर रहे हो। बाद में वक्त के साथ में जब सोफिस्टिकेशंस बढ़ते चले गए तो स्तूप जो प्लेन आपका स्तूप बनाया गया था इसमें भी काफी ज्यादा इलाबोरेशंस वगैरह आए, काफी ज्यादा चीजों को जोड़ा गया और ये चीज आपको दो स्तूपों में खास तौर पे देखने को मिलती है। सांची के स्तूप में तो हुआ ही हुआ, मगर बहुत ज्यादा मात्रा में इलाबोरेशंस जो हैं और काफी ज्यादा मॉडिफिकेशंस और इंप्रूवमेंट अगर इस तरीके के देखने को मिलते हैं वो मिलते हैं अमरावती के स्तूप में जो अब बचा नहीं है, और पेशावर के स्तूप में जिसको एक जगह पड़ती है पेशा, पेशावर में जिसको शाह जी की डेरी बोला जाता है, वहां पर एक स्तूप के रेलिक्स वगैरह मिले हैं, कुछ बचे हुए अवशेष मिले हैं, उससे समझ में आता है कि इन स्तूप को आपने काफी ज्यादा डेकोरेट किया था, काफी ज्यादा मात्रा में जो है इनके ऊपर आपने काम किया था और काफी इनको जो है आपने मतलब वक्त के साथ में इनमें चीजें जोड़ जोड़ के काफी ज्यादा इसका डिजाइन वगैरह जो है ब्यूटीफुल बनाया था, मगर साथ ही साथ अपने उसकी सिंप्लिसिटी को खत्म कर कर उसको सोफिस्टिकेट कर दिया था। अब हम लोग कुछ फोटोग्राफ्स वगैरह देखेंगे जिससे हमको समझ में आएगा कि कितना ज़्यादा जो है डेकोरेशन वगैरह किया गया था और sculptures वगैरह का इस्तेमाल किस तरीके से किया गया। आर्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से भी अगर आप देखोगे तो इंडियन आर्ट का एक बड़ा खूबसूरत एग्जाम्पल आपको समझ में आता है। स्तूप वगैरह में जो भी sculptures वगैरह आपको देखने को मिलते हैं वो सब। चलें देखना शुरू करते हैं। ये आपके गेट्स हैं जो अंदर एंटर करने के गेट्स हैं, तो उनके ऊपर जिस तरीके का काम किया गया और ये सब पत्थर पे बनाया गया, ऐसा नहीं है कि इनको अलग अलग से बना के साथ में जोड़ा गया और सब एक ही पत्थर से जो है कार्व किए गए हैं और उसके बाद में फिर एक दूसरे के साथ में कुछ पोर्शंस को इंटरलॉक किया गया, मगर मोर और लेस एक बड़े पत्थर के ऊपर जो है आपने कार्विंग वगैरह की है। ये देखिए, ये नीचे की तरफ आपने इंसानों को बनाया तो ऐसा इंडिकेशन के लिए कि ये सारा का सारा भार उन्होंने उठा रखा है और उसके ऊपर जो आपने ये डिजाइन वगैरह बनाई है, जैसे ड्राइंग बोर्ड पे अगर आप पेपर पे बैठ के बनाना शुरू करोगे तो इतना आसानी से नहीं बन पाएगी ये चीज, और इन्होंने ये सारी चीजें पत्थरों के ऊपर कार्व की हैं। तो ये गेट्स वगैरह के ऊपर जो आपकी डिजाइन हैं वो, और हर एक गेट पे एक जैसी डिजाइन भी नहीं की गई है, उसमें भी आपको डिफरेंसेस देखने के लिए थोड़े थोड़े से मिलते हैं। चलें जी, ये एक और गेट है, देख लीजिए, ये वाला एक अलग गेट है, इसके ऊपर ये पोर्शन अभी बचा हुआ है, ये एक दूसरा गेट है। यहाँ पर अब जैसे कि मैं कह रहा था कि डिफरेंसेस हैं, यहाँ पर आपको चार आदमी बताए गए हैं जो बेसिकली इसको पकड़ के खड़े हुए हैं, इस तरीके का आभास देते हैं। मगर यहाँ पर आप अपना जो आज की तारीख में भारत सरकार का ऑफिशियल लोगो है जिसमें अपने को तीन शेर दिखते हैं और बेसिकली वो चार शेर होते हैं अशोक स्तंभ वगैरह का से जिसको लिया गया है, ये बेसिकली उस पर्टिकुलर डिजाइन को जो है यहाँ पर रेप्लिकेट किया गया है। और इसके ऊपर की जो डिजाइन या, या ड्राइंग्स वगैरह हैं, जो भी चीजें आपको देखने को मिल रही हैं वो अलग है। ध्यान से देखिए, यहाँ पर ये जो गोल गोल ये जो आपका इल्यूजन वाला जो डिजाइन है वो आपको सारे पॉइंट्स पे देखने का नहीं मिलता। इसके पहले वाले में वो यहाँ पर सारे पॉइंट्स में आपको देखने के लिए मिल रहा है। ये इस तरीके से आपने जो ये, ये वाला डिजाइन आपका बना के तैयार किया है। ये मैं पेपर पे या अपने हाथ से इतना अच्छे से ड्रॉ नहीं कर पाऊंगा जितना अच्छे से इन लोगों ने यहाँ पे सिमेट्री के साथ में इस पर बनाया। ये आ, दूसरा जो गेट है उस पर ये सब पर आपको देखने को नहीं मिलता। और ये कितना मुश्किल काम रहा होगा ये आपका जो ये सपाट पत्थर है इसको देख के समझ में आता है कि ये सपाट पत्थर यहां पर भी रहा होगा और यहां पर भी रहा होगा, मगर क्या छैनी हथौड़ा चलाया है कि उसको इस तरीके से काट के इस तरीके का शेप उन्होंने दे दिया। ये अपने आप में एक एस्टॉनिशिंग बात है। और ये सारा काम दो ढाई हजार साल पहले हो रहा है, ये अभी की बातचीत नहीं है कि हजार पंद्रह सौ सालों में ये चीज हुई हो। तो फिर ये भी समझ में नहीं आता आप लोगों को कि किस तरीके की टेक्नोलॉजी थी कि वो लोग ये कर गए। मगर यस, ये आपको बताता है कि बेसिकली आप आर्किटेक्चर में अच्छे खासे तरक्कियां कर चुके थे। और बेसिकली ये फोटोग्राफ आपको गवाही दे रही है इस बात की कि इंडियन आर्किटेक्चर कहीं किसी मामले में किसी से कम नहीं था, मगर बहुत आगे ही निकल चुका था। और फोटोग्राफ देख लेते हैं। अब सांची पे ये जो गेट्स वगैरह हैं इन पर भी और इसके अलावा भी जो आपकी वेदिका वगैरह है इन सब के अगर आप देखोगे प्रदक्षिणा के आसपास के इलाकों में जो आपको और भी sculptures वगैरह देखने को मिलते हैं उसमें आप देखोगे तो आपको अलग अलग तरीके की चीजें देखने को मिलती हैं। पत्थर के ऊपर पूरी की पूरी कथाएं जो हैं उनको ड्रॉ किया गया है। जैसे कि यहाँ पे ये फोटोग्राफ जो है ये सांची स्तूप से आपको देखने को मिली है और यहाँ पर दिन की जो रोजमर्रा मर्रा की एक्टिविटीज वगैरह चलती हैं उनको दिखाया गया है कि रेगुलर आपकी डे टू डे लाइफ जो है उसका एक पर्टिकुलर सीन आपने पत्थर के ऊपर पूरा का पूरा कार्व कर दिया। तो ये जो है एक फोटोग्राफ हो गया। इसी तरीके से सांची के स्तूप का जो गेट वगैरह है उसके ऊपर ये तीसरा गेट है, इसके ऊपर अब आपने अलग से जो है ये घोड़ों पे सवार लोग या फिर हाथी पे सवार जो लोग हैं ये दिखाए हैं और साथ में आपने और भी चीजें जो हैं ये ड्रॉ की हैं, सब पत्थर काट के बनाया गया। ठीक है जी, और देखते हैं, ये देखिए, अब ये इसके बारे में हम लोग आगे भी बात करेंगे। इस तरीके से आपने एक पर्टिकुलर तोरण द्वार पर जो है ये एक महिला बनाई है जो और जो एक पेड़ को पकड़ के खड़ी हुई है, साथ में एक हाथी आपको देखने को मिलता है, उसके ऊपर उसका महावत बैठा हुआ है, एक दूसरा हाथी है और ये सब इस तरीके से ड्रॉ किया गया है। अब ये पूरा का पूरा जो स्ट्रक्चर है, स्कल्पचर है, ये पूरा का पूरा स्कल्पचर पत्थर पर बनाया गया है और ये एक तोरण द्वार पर आपको देखने के लिए मिलता है। अब इसको देखकर आप अपने आप में एस्टोनिश हो सकते हैं। ये सारी की सारी कॉम्प्लेक्सिटीज वगैरह जो हैं सांची स्तूप और बाकी जो स्तूप वगैरह हैं उनमें वक्त के साथ में जोड़ी गई थी। शुरुआती वक्त में इतना ज्यादा आपको इलाबोरेट स्कल्पचर देखने के लिए नहीं मिलते थे, मगर वक्त के साथ में ये सारे स्कल्पचर जुड़ते चले गए और हमारे लिए इसलिए इंपॉर्टेंट हैं, ये हमें हमारे पूर्वजों के एक्सपर्टीज के बारे में बताते हैं कि कितना ज़्यादा वो हाथ एक्सपर्ट हो गए थे इन चीज़ों को करने में, जिन्होंने पत्थर में इस तरीके की जो शिल्पकला है वो करके रख दी और ये जो है इस तरीके के स्ट्रक्चर्स वगैरह निकल कर आए। मतलब इनको सोचना अनइमेजिनेबल सा लगता है कि बिना किसी टेक्नि बिना किसी खास मशीनों के, बिना किसी लेजर कटिंग टेक्नोलॉजीज के इस तरीके से आप बना दो। इस हाथी को ध्यान से देखिए, इस हाथी के पैर में आपने जो उसके छोटे छोटे पोर्शंस होते हैं वो तक जो है ढंग से दिखाए हैं। उसने जो आपका उसके सर पे पहन रखा है उसके जो डिजाइन है उस तक को आपने अच्छे से दिखाया है। ये बहुत फाइन काम है, एकदम से नहीं बन, ये एकदम से नहीं होता। ये जो कटे इस तरीके से पत्थर काटना ये बता रहा है कि इनकी वर्कमैनशिप जो थी, इनकी जो प्रोफिशिएंसी थी इन सारे कामों में बहुत आगे निकल गई थी। अब ये पत्थर पे जिस तरीके से काट के हाथ से पेड़ पकड़ने का पूरा सीन बनाया गया है, जस्ट एक्सेलेंट है। इसको शब्दों में डिस्क्राइब नहीं किया जा सकता है कि ये किस लेवल की प्रोफिशिएंसी शो कर रहा है। चलें और देखते हैं, ये एक और फोटोग्राफ है, इसमें एक पुरुष को बना बना के बताया गया है जो खड़ा हुआ है। पूरा का पूरा एक जो पुरुष है आपने पत्थर के ऊपर तराश दिया है और इस तरीके से तराश दिया है कि दो ढाई हजार साल बाद भी बहुत ज्यादा फर्क नहीं आया है। इसकी जो पूरी की पूरी आपकी डिजाइन है, ऐसा भी नहीं है कि एकदम कहीं पे प्रिजर्व करके किसी गुफा के अंदर रखा गया हो, बाहर खुले में बना हुआ है, हर मौसम में बारिश झेलता है और भी आपकी गर्मियां पड़ती हैं, सूखा आता है, सब होता है, मगर ये स्ट्रक्चर दो ढाई हजार साल बाद भी देख लीजिए इतनी अच्छी स्थिति में आपको देखने को मिलता है। तो इससे अपने को क्वालिटी भी समझ में आती है कि काम जो किया गया था उसकी क्वालिटी क्या थी। ये एक और फोटोग्राफ देखिए, इस पर और एलाबोरेट तरीके से जो है आपने डे टू डे एक्टिविटीज वगैरह को बनाया है। यहाँ पर लोग वगैरह जो हैं कुछ अपना काम वगैरह कर रहे हैं, यहाँ पर एक घुड़सवार है, उसके आसपास लोग खड़े हुए हैं। ये और उस पर एक पर्टिकुलर सीन जो है डिपिक्ट किया गया, उसको आते जाते छत से जो है लोग देख रहे हैं, यहाँ से और लोग देख रहे हैं, शायद या पुष्प वर्षा वगैरह करने के लिए खड़े हुए हैं। एक पर्टिकुलर सीन को डिस्क्राइब किया गया है। ये सारा का सारा जो स्कल्पचर है आपको कहाँ से देखने के लिए मिलता है, ये आपको स्तूपों पे देखने के लिए मिलता है, टू बी स्पेसिफिक सांची स्तूप। अब जो फिर वही सवाल आ जाता है कि सांची स्तूप क्यों इंपॉर्टेंट हो जाता है। सांची स्तूप इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है कि वो हमें हमारे पुरखों के बारे में बता रहा है कि ये क्या लोग थे, क्योंकि इंडिया अपनी अपना इतिहास भूल गया था वक्त के साथ में, कालांतर में हिंदुस्तान अपना इतिहास भूल गया था। इतने इन्वेजन्स हुए थे और उसके कारण हमारा जो नॉर्थ का कल्चर जिस तरीके से चेंज हुआ, तो एंशिएंट हिस्ट्री जो है ट्रेस करने में काफी दिक्कतें आ रही थी। मगर जब इस तरीके से आपने स्तूप और उनके sculptures वगैरह को आ, को हासिल किया, वापस डिस्कवर किया और उसके बाद में जब इनको स्टडी किया, उस पर जो sculptures वगैरह निकले उनको पढ़ा, उससे आपको समझ में आया कि आप बेसिकली कितनी पुरानी, कितनी सोफिस्टिकेटेड, कितनी एडवांस और कितनी डेवलप्ड सिविलाइजेशन रह चुके हैं पास्ट में। ये बात अपने को यहाँ से समझ में आती है। तो ये कुछ मेजर मेजर इंपॉर्टेंट sculptures हैं। आगे भी आपको स्तूप पे क्या sculptures मिले हम लोग बातचीत करेंगे, मगर ये जो है मेन आपका स्तूप के इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स हैं जिसके बारे में हम लोगों ने अभी बात कर कर खत्म किया।
नेक्स्ट अब हम लोग आते हैं discovering stupas पे कि ये जो स्तूप वगैरह हैं इनकी खोज कैसे हुई या फिर इनको रीडिस्कवर कैसे किया गया, ये बोलना चाहिए। बना तो इनको हजारों साल पहले दिया गया था, मगर इनको फिर से खोजा कैसे गया और उसके बाद में फिर ये समझना कि भाई ये आजकल की या, या दो चार सौ साल पहले बनी हुई बिल्डिंग नहीं है, हजारों साल पुरानी बिल्डिंग है और इतनी पुरानी बिल्डिंग है, इतनी इंपॉर्टेंट बिल्डिंग है कि हिंदुस्तान की आत्मा आपको इससे समझ में आ जाएगी। ये पर्टिकुलर फैक्ट आपको कैसे पता चला, उसका आप जवाब जो है हम लोग यहाँ पर discovering stupas की जो हेडिंग है इसमें पता करने की कोशिश करेंगे। और इसमें भी जो पहला टॉपिक हमको पढ़ना है वो है the fate of Amravati and Sanchi. जैसा कि मैंने आपको बताया कि सांची का जो स्तूप है वो आज की तारीख में सबसे बढ़िया स्थिति में प्रिजर्व्ड है, बहुत मैग्निफिसेंट है, सब बढ़िया है। मगर इसके अलावा दूसरी जगहों पर भी जो है स्तूप वगैरह बनाए गए थे और काफी बड़े और शानदार स्तूप बनाए गए थे। उनमें से एक जगह थी अमरावती। आज की तारीख में आपका जो आंध्र प्रदेश का इलाका है वहां पर एक छोटा सा पोर्शन है जिसे अमरावती कहा जाता है। इनफैक्ट आंध्र प्रदेश में एक नई उनकी राजधानी भी वो लोग फिर से बना रहे हैं। जब से तेलंगाना अलग हुआ उसके बाद एक नई राजधानी बना रहे हैं, उसका नाम भी उन्होंने अमरावती रखा है। उससे कंफ्यूज मत करिएगा, ये अमरावती पहले से है, छोटा शहर है, आ, या इनफैक्ट छोटा छोटी मोटी रिहायशी बची है अब तो, इसका नाम अमरावती है। यहां पर एक आपको स्तूप मिला था, उसकी मदद से अब हम लोग समझना शुरू करेंगे कि दूसरी जगहों पर भी जो थे वो स्तूप आपको मिल रहे थे और कालांतर में किस तरीके से आपने समझा कि भाई ये स्तूप इतने इंपॉर्टेंट होते हैं कि इनसे आपको हिंदुस्तान के इतिहास के बहुत गौरवशाली इतिहास के बारे में बहुत कुछ पता चलता है। कैसे, वो अब हम लोग यहां पर देखेंगे। तो हम लोग यहां पे अब ये देखेंगे कि अमरावती का जो स्तूप है उसकी डिस्कवरी कैसे हुई और लोगों को कैसे समझ में आया कि हमारे हाथ क्या खजाना लग गया है, वो पूरी की पूरी कहानी अब हम लोग देखेंगे। 1756 में अमरावती जहां पर है आंध्र प्रदेश में, वहां पर एक लोकल राजा था, वो उस इलाके में कहीं पर एक मंदिर बनवाना चाहता था। अब वो मंदिर वगैरह बनवाने के लिए जगह ढूंढी जा रही थी और आसपास मटेरियल ढूंढा जा रहा था, पत्थर और बाकी सारी चीजें जो मिल जाएं लोकली तो उसको लगा के आप मंदिर वगैरह का कंस्ट्रक्शन करवा सको। तो 1756 के आसपास में एक लोकल राजा मंदिर बनाने के बारे में सोचता है आंध्र के उस इलाके में जहां पे अमरावती है। और आ, with in the mean time मंदिर बनाने के लिए सर्वे हो रहा है, मटेरियल वगैरह ढूंढे जा रहे हैं, पत्थर सारी चीजें ढूंढी जा रही हैं। और उसी वक्त लोगों को पता चलता है अमरावती में स्तूप के बारे में या स्तूप के रुइंस के बारे में। बचा तो था ही नहीं है पूरी, जिस तरीके से इसको बनाया गया था उस हालत में तो ये बचा नहीं था। कितना पुराना है आ, उसके कारण इतने इसने थपेड़े देख लिए थे आपके पूरे मौसम के और सारी चीजों के कि उसके कारण इसका जिस तरह से सांची आपको पूरा का पूरा प्रिजर्व्ड हालत में मिल गया उस तरीके से नहीं मिला, इसके रुइंस आपको मिले थे, ये पूरा का पूरा नहीं मिला, इसके आपको कुछ अवशेष वगैरह मिले। तो ये काफी हद तक मिट्टी वगैरह में दबा हुआ था और सारी चीजें थी। तो वहां पर अमरावती में इस स्तूप के रुइंस वगैरह आपको मिले। अब लोकल राजा और उसके साथ के लोगों को जितना वो जमीन के बाहर दिख रहा था वो सब देख के इन लोगों को लगा कि ये किसी तरीके का कोई पहाड़ है और इन्होंने ये डिसाइड किया कि इसमें से जो पत्थर वगैरह आपको मिल रहा है इसका इस्तेमाल हम लोग कंस्ट्रक्शन वगैरह के लिए करेंगे। और यहां से फिर अच्छी खासी मात्रा में खोद खोद के जो है पत्थर वगैरह निकाला गया। और स्तूप पहले से ही खराब हालत में था, जो उसके आपके अवशेष वगैरह मिले थे वो पहले ही बहुत अच्छी स्थिति में नहीं थे, दो ढाई तीन हजार सालों में अच्छा खासा खराब हो गया था और उसमें से पत्थर निकाल निकाल के उसकी हालत खराब कर दी गई। अच्छा जी, अब आगे बढ़ते हैं। कुछ सालों के बाद यहां पर एक ईस्ट इंडिया कंपनी का ब्रिटिश ऑफिसर आता है जिसका नाम था कॉलिन मैकेंजी। ये इस साइट पर आता है और ये यहां पर इस स्कल्पचर को देखता है, जो भी थोड़ा बहुत पत्थर निकालने के बाद भी जो अमरावती का स्तूप थोड़ा बहुत बच जाता है, ये उसको देखता है और इसकी डिटेल ड्राइंग्स वगैरह बनाता है। जितना भी ये बचा हुआ है और जितना आपका टूट फूट हो गई है उसके बेसिस पर पूरा समझ समझा के पूरा उसका प्लान बनाता है, डिटेल एक ड्राइंग आपकी बना के तैयार करता है और इसके ऊपर रिपोर्ट्स वगैरह लिखता है कि यहां आया, यहां पे मैंने इसका रुइंस वगैरह देखे, इसको देख के मैंने ये जो इसकी अभी की स्थिति जो है इसका ड्रॉइंग है और ये मुझे लग रहा है कि जब इसको पूरा बनाया गया था, जब ये पूरा आपके मैजेस्टिक फेट में था, तब ये कुछ इस तरीके का रहा होगा। इस तरीके से ड्राइंग्स वगैरह बना के एक रिपोर्ट तैयार करी। ये रिपोर्ट हालांकि कभी पब्लिश नहीं हो पाई। अब इसके बाद में क्या होता है, ये रिपोर्ट्स वगैरह आपकी पब्लिश नहीं हुई, तो ये अमरावती के स्तूप के अभी तक की हालत है। लोगों को पता ही नहीं है कि क्या खतरनाक चीज इनके हाथ लग गई है। सत्रह सौ छप्पन में उन्होंने पहले से ही आपका जो अवशेष वगैरह मिले उसमें से पत्थर निकाल निकाल के उसकी हालत खराब कर दी। उसके कई साल बाद कॉलिन मैकेंजी ने आके उसको लेके एक रिपोर्ट वगैरह बनाई, ड्रॉइंग्स तैयार करी, एक अजम्पशन लगाया कि कितनी शानदार और कितनी बड़ी बिल्डिंग है, कितनी पुरानी है। वो रिपोर्ट छपी नहीं। उसके बाद 1854 में, यानी कि अब देखिए लगभग 100 साल निकल चुके हैं, 1756 में आपको पता चलता है इस जगह के बारे में, पत्थर वत्थर निकाल के आपने बर्बाद कर डाला है उसे। उसके बाद 1854 में गुंटूर का जो इलाका है, गुंटूर आपका शहर है जिसमें अमरावती पड़ता है, वहां का जो कमिश्नर था जिसका नाम था वॉल्टर इलियट, 1854 में ये अमरावती की साइट पर जाते हैं और यहां से काफी थोड़े बहुत जो sculptures उनको देखने को मिल रहे थे, इसमें से कुछ sculptures वगैरह कलेक्ट करते हैं, कुछ पैनल्स वगैरह उठाते हैं और इनको फिर वो मद्रास भेज देते हैं और ज्यादा फर्दर स्टडी करने के लिए कि पता करके बताओ, इन sculptures को स्टडी करो और बताओ कि ये क्या बिल्डिंग है, किसकी है, किस कालखंड में बनी होगी, इस तरीके से। चलें जी, साथ ही साथ ये जो है इसमें जैसा कि हमने देखा था कि स्तूप में अंदर एंटर करने के चार आपके गेट्स होते हैं, तो इसमें से जो आपका वेस्टर्न गेटवे था अमरावती के स्तूप में एंटर करने का, उसके कुछ रिमेन्स वगैरह भी इनको जो है हाथ लगते हैं और बाकी सारी जो भी sculptures हाथ लगे हैं, जितने बड़े इलाके में आपका अमरावती का स्तूप फैला हुआ था, इन सब बातों के बेसिस पर अब देखिए इसका फेट कितना खराब था। सत्रह सौ छप्पन में मिला, उसके लगभग लगभग सौ साल, टू बी स्पेसिफिक 98 ईयर्स के बाद में एक व्यक्ति आखिरकार इस कंक्लूजन पे पहुंचता है। आपको जो वेस्टर्न गेट के रिमेन्स मिले हैं, जो sculptures आपको देखने को मिले हैं और जो भी उसने अपनी स्टडी करी उस सब की मदद से वो इस पर्टिकुलर कंक्लूजन पे पहुंचता है कि भैया ये अब तक का सबसे बड़ा और सबसे मैग्निफिकेंट मैग्निफिसेंट बुद्धिस्ट स्तूप था जो कभी भी बनाया गया था। ये जो हमारे हाथ लग गई है चीज, ये बौद्धों के द्वारा बनाए गए स्तूपों में सबसे बड़ा, सबसे मैग्निफिसेंट और सबसे शानदार स्तूप रहा होगा अपने टाइम पीरियड पे, जो इसके अवशेष अपने हाथ में निकल कर आ रहे हैं। और इतनी दुर्गति होने के बाद में जिस तरीके की इसके इसकी स्थिति है, जितना इसका जो इस, इसको देखकर समझ में आ रहा है उसके बेसिस पर मैं ये कंक्लूजन निकालता हूं। ये बात वॉल्टर इलियट ने कही थी, मैं वॉल्टर इलियट ये कंक्लूजन निकालता हूं कि ये बौद्धों के द्वारा बनाया गया अब तक का हमारे हाथ लगा सबसे बड़ा और सबसे मैग्निफिसेंट बुद्धिस्ट स्तूप रहा होगा। जब भी इसको बनाया गया, जितने भी स्तूप बनाए गए उनमें ever built, the largest and the most magnificent Buddhist stupa ever built. तो ये जो थी अमरावती के स्तूप की कहानी थी। अब आगे देखते हैं इसमें। अब 1854 में तो उन्होंने इस बात को डिसाइड कर लिया, इनको समझ में आ गया कि हम लोगों से बहुत बड़ी गलती हो गई है, हम लोगों ने जो इतना बड़ा स्तूप था इसके साथ में जो आ, जिस तरीके से इसको प्रिजर्व किया जाना था हमने नहीं किया। 1854 में कंक्लूजन निकाला है। उसके पहले 1850 तक क्या क्या चीजें हो रही थी। अमरावती से जो भी आपको sculptures वगैरह मिल रहे थे, लोग उनको उठा उठा के अपनी मन मर्जी से कहीं ना कहीं लेकर जा रहे थे। Asiatic Society of Bengal Calcutta वाले अपने साथ में काफी सारी चीजें उठा के ले गए। इसी तरह से मद्रास में एक इंडिया ऑफिस हुआ करता था, ये लोग काफी सारे स्कल्पचर उठा के यहां से ले गए। इसी तरीके से आपका लंदन वगैरह के म्यूजियम्स और लंदन के आर्कियोलॉजिस्ट जो थे वो भी उठा उठा के भर भर के जो है यहां से sculptures निकाल निकाल के ले गए। ये सारा काम हो रहा था। तो इसको एक तरीके से आप बोल सकते हैं कि अमरावती का जो का जो स्तूप है उसके खजाने को जिसके मन में जो आ रहा है वो उस तरीके से लूट रहा था। इसको इसी तरीके से डिस्क्राइब किया जा सकता है कि अली बाबा चालीस चोर वाली कहानी थी कि गलती से आपके हाथ में खजाना लग गया, अब आप भर भर के जो है उसमें जो मन में आ रहा है, जिसके मन में जो आ रहा है वो लूटमार मचा रखी थी। अब एक व्यक्ति, कुछ लोगों ने इस पर्टिकुलर चीज, इस जो लूटमार हो रही थी या फिर लोग अपने मर्जी से जो है हर कुछ निकाल निकाल के लेकर जा रहे हैं, स्तूप खराब कर रहे थे, इसके विरोध में कुछ लोगों ने ऑब्जेक्शन भी किया। उसमें से एक थे एच एच कोल। इनका कहना यह था कि म्यूजियम्स को अगर sculptures वगैरह दिखाने हैं तो वो एक काम करें कि इनकी कास्ट रेप्लिकास वगैरह बनाकर ले जाएं, प्लास्टर कास्ट रेप्लिकास वगैरह बनाएं, प्लास्टर ऑफ पेरिस थे और बाकी जो भी आपका मटेरियल है उससे गारे वारे से उसकी जो आ, वो रेप्लिका वगैरह बना के तैयार करें, उसको देखकर और उसको ले जाएं, उसने म्यूजियम में रखें और वहां पर आप उसको प्रदर्शित कर सकते हैं। ओरिजिनल चीज आपको जहां पर मिली है उसको वहीं पर प्रिजर्व करना है और उसके साथ में किसी तरीके की छेड़खानी आपने नहीं करनी है। बात समझ में आ रही है? ओरिजिनल चीज आपको जहां पर मिली है, जहां पर वो है, उसको वहीं पर प्रिजर्व करना है और प्रिजर्व करने के बाद में उसके साथ में किसी तरीके की कोई छेड़खानी नहीं करनी है। किसी को ऐसा आप ये नहीं है कि जिसके मन में जो आ रहा है उठा उठा के ले जा रहा है, जो अमरावती के स्तूप के साथ में हुआ है, वो चीज आपको नहीं करनी है। आपको उसको जहां पर भी वो आपको मिला है वहीं पर आप उसको प्रिजर्व कर दीजिए। उसके आसपास आप चाहे कांच के ग्लास लगाइए, चाहे उसके प्रोटेक्शन में आपको जो भी करना है, मगर जहां पे मिला है वहीं पर आप उसको प्रिजर्व करिए ओरिजिनल को, और उसकी कॉपी वगैरह बना के, कास्ट रेप्लिकास वगैरह बना के, प्लास्टर वगैरह की मदद से उनको आप ले जाओ म्यूजियम में, उनको आप प्रदर्शित वगैरह करो। तो ये जो एक तरीका है जिसमें जो चीज जहां मिली है उसको वहीं पर प्रिजर्व किया जाना है, इसको बोला जाता है इन साइटू या in situ preservation. In situ या इन साइटू प्रिजर्वेशन का मतलब क्या होता है कि जो चीज जहां पे मिली है उसको वहीं पर आपने प्रिजर्व करना है, उसको आपको उठा के कहीं और लेकर नहीं जाना। इसी का उल्टा, अगर आपको जो चीज जहां मिली है वहां से उठा के आप कहीं और लेकर जा रहे हो और वहां पर किसी दूसरी जगह पर प्रिजर्व कर रहे हो, उसको बोला जाता है एक्स सीटू या एक्स साइटू।
इन सीटू का मतलब क्या है? इन सीटू का मतलब है जहां पे मिली है वहीं पे प्रिजर्व करना है। एक्स सीटू का मतलब क्या है? जहां पे मिली है वहां से उठा के कहीं और लेकर जा रहे हैं और वहां पर फिर इसको प्रिजर्व किया जा रहा है। तो एच एच कोल साहब का कहना यह था कि इन सीटू प्रिजर्वेशन किया जाना चाहिए। आप सामान जिस तरीके से लेकर जा रहे हो और अमरावती के स्तूप के साथ में जिस तरीके की नाइंसाफियां हो रही हैं, इसको जिस तरीके से लूटा जा रहा है, इस लूटमार को नहीं होना चाहिए। नुकसान की बात यह है कि किसी ने कोल साहब की बात को इतना सीरियसली लिया नहीं और ये अथॉरिटीज को अपनी बात को जो है मनाने में या फिर उनको इस बात के लिए कन्विंस करने में तैयार नहीं हो पाए और अमरावती का जो स्तूप था उसके उसकी दुर्गति जारी रही, उसके साथ में जो भी आपका बुरा व्यवहार हो रहा था वो चलता रहा। अब आगे बढ़ते हैं। देखिए ये आपका सांची का स्तूप है, बढ़िया तरीके से प्रिजर्व किया हुआ है और इसको एकदम बढ़िया तरीके से जो है आपने अच्छे से बना के रखा हुआ है, किसी तरीके की छेड़खानी नहीं, इतने हजारों साल बाद भी ये इतना खूबसूरत लग रहा है देखने में। अब उसी की जगह अमरावती का स्तूप देखिए, जब तक हम लोगों को समझ में आया कि भैया क्या चीज हाथ लग गई, तब तक लूट मार मचा मचा के मचा मचा के उसकी हालत कर दी है। अब वो इतना सा बचा है। अब हालांकि इसका प्रिजर्वेशन कर दिया है, मगर जो इसकी पुरानी पास्ट ग्लोरी थी, जो इसकी मैजेस्टिक ग्लोरी थी, जो स्कल्पचर थे, सब खत्म हो गया, सब बर्बाद हो गया। थोड़ा बहुत आपका अंडा बचा हुआ है। और देखिए यहाँ पे ये जो अंडा बना हुआ है, इसके ऊपर आपने अलग से हर्मिका या फिर यष्टि और उसके ऊपर आपने छतरी वगैरह नहीं लगाई है। ये बहुत आपका प्लेन स्ट्रक्चर है। यहां पे आप उसमें देखोगे तो यहां पे हर्मिका और उसके ऊपर यष्टि और सारी चीजें देखने को मिल रही हैं। तो ये एक बात का ये भी इंडिकेशन है कि आपका जो ये अमरावती का स्तूप है वो सांची के स्तूप से पहले बनाया गया था। ये आपको स्कल्पचर देख के समझ में आ रहा है, तोड़फोड़ भी नहीं है, मतलब ये पहले से ऐसा रहा होगा, प्लेन स्ट्रक्चर था, यहां पर प्लेन स्ट्रक्चर नहीं है, उसके ऊपर में आपने बाकायदा चीजें वगैरह लगाई हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये कल्चर जो है, ये, ये जो आपका स्तूप है ज्यादा पुराना है, ये कंपैरेटिवली उतना पुराना नहीं है। जब तक ये मिला तब तक समझ में आ गया कि स्तूप क्या खजाना होता है, अच्छे से प्रिजर्व हुआ, देखिए कितना खूबसूरत है और कितनी बढ़िया हालत में है, कई जनरेशन तक जो है ये प्रिजर्व रहेगा। और उसी की जगह आप इसको देख लीजिए, गलत वक्त पे लोगों के हाथ लग गया था तो आज बहुत बुरी और बहुत बहुत बुरी दुर्गति में है या फिर बहुत बुरी स्थिति में आपको देखने के लिए मिल रहा है। चलें आगे बढ़ते हैं। अब सवाल यह उठता है कि सांची आखिर क्यों सर्वाइव कर गया और अमरावती क्यों सर्वाइव नहीं कर पाया। सांची का जो स्तूप था आखिर ये किस चक्कर में इतनी अच्छी स्थिति में सर्वाइव कर गया, अमरावती के स्तूप की इतनी बुरी दुर्गति क्यों हुई? इसके जवाब को हम लोग तलाशने की कोशिश अब थोड़ा सा करेंगे। अभी तक तो हम लोगों ने यह देखा कि सांची बचा रह गया और सांची जो है उससे हमको काफी कुछ पता चला। अमरावती का जो स्तूप है उसकी हम लोगों ने हालत खराब कर दी है। अब क्वेश्चन वही उठता है कि आखिर ऐसा हुआ क्यों, क्यों आपने अमरावती के स्तूप की जो है ये दुर्गति कर दी और सांची का स्तूप कैसे बच गया। अब उसी को समझने की कोशिश करते हैं। पहली चीज तो ये कि अमरावती जो है वो आपका पहले डिस्कवर हुआ था और तब एक तो लोगों को यह समझ भी नहीं आ रहा था कि इनके हाथ में लग क्या गया, दूसरा इनको यह भी नहीं पता था कि किसी चीज की इन साइटू प्रिजर्वेशन करने का क्या मतलब होता है किसी चीज की इन साइटू प्रिजर्वेशन की इंपॉर्टेंस क्या होती है। एक तो लोगों को यह नहीं पता था। दूसरा ये कि सांची 1818 में जो है वो डिस्कवर हुआ, उसके पहले अमरावती में लूटमार मचाई जा चुकी थी और लोगों को तब तक बुद्धिस्ट स्तूप के बारे में पता चल चुका था और यह भी समझ में आ गया था कि बुद्धिस्ट स्तूप कितने इंपॉर्टेंट है। सम्राट अशोक के जो आपके शिलालेख हैं उनका डिसाइफरमेंट वगैरह भी चल ही रहा था, तब तक लोगों को काफी कुछ पता चल भी गया था। उससे एक अंदाजा लग गया था कि आपके जो स्तूप होते हैं इंपॉर्टेंट होते हैं, इनको आप ऐवें खराब नहीं कर सकते। तो सांची के स्तूप के साथ में एक किस्मत थी कि अठारह सौ अठारह में उसकी डिस्कवरी होते होते जब तक उसको रीडिस्कवर किया गया था तब तक लोगों को इंपॉर्टेंस समझ में आ गई थी। और इसके अलावा जब आप बात करोगे सांची के स्तूप की तो ये अच्छी कंडीशन में भी आपको देखने को मिला था। चार जो इसके गेट थे उसमें से तीन गेट जो थे वो जस के तस खड़े हुए थे। जो चौथा वाला आपका गिर गया था कालांतर में, वो वहीं पे पड़ा हुआ था जहां पे गिरा हुआ था। इसके अलावा जो आपका मोंड है, अंडा, हर्मिका, यष्टि और पूरा आपका प्रदक्षिणा, ये सब कुछ जो है तोरण द्वार वगैरह सब कुछ बहुत बढ़िया स्थिति में थी। आपका जो पूरा का पूरा मोंड था बहुत बढ़िया स्थिति में आपको देखने के लिए मिला था। इसके अलावा स्कॉलर्स वगैरह जो थे उन्होंने अब ये नहीं आ, मतलब sculptures वगैरह को देखकर मोहित तो वो भी हुए जिस तरीके की चीजें मिली, मगर उनको उठा उठा के उखाड़ उखाड़ के वो म्यूजियम्स में लेकर नहीं गए। हम लोगों ने पहले ही देखा था इस चैप्टर के शुरुआती लेक्चर में कि उसकी वो म्यूजियम्स वगैरह में लेकर जाना चाहते थे फ्रांस वाले भी और इंग्लैंड वाले भी सांची के sculptures को, मगर बाद में फिर वो उसकी आपकी प्लास्टर कास्ट कॉपीज को लेकर गए तो वो जस का तस आपका बचा रह गया। तो म्यूजियम वगैरह में भी लेकर जाने के लिए उन लोगों ने आपकी स्कल्पचर की कॉपीज वगैरह बनाई, रेप्लिकाज वगैरह बनाए और उनको लेकर चले गए। और जो आपका ओरिजिनल था वो इन सीटू प्रिजर्व हो गया, उसको जिस साइट पे वो मिला था वहीं पे प्रिजर्व किया। प्लस जो आपकी भोपाल स्टेट की रूलर थी उन्होंने भी इसमें काफी ज्यादा योगदान दिया, पैसा वगैरह लगाया, तो इस चक्कर में आपका जो सांची का स्तूप है वो बचा रह गया और जो आपका ये वाला स्तूप है हमारा अमरावती का, ये सर्वाइव नहीं कर पाया। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक आता है वो है sculptures, और इसमें भी हम हम लोग ये देखेंगे कि sculptures को किस तरीके से पढ़ा जाता है। आ, शुरू करने के पहले आप लोग ये स्कल्पचर देखिए पहले। ये स्कल्पचर में ये जो अब हमने सांची का एक तोरण द्वार है वहां से हमने उसके ऊपर का जो एक पोर्शन है वहां से ये पर्टिकुलर हिस्सा उठाया है। इस स्कल्पचर में अब आपको एक मिनट के लिए समझ में आएगा कि पत्थर के ऊपर नक्काशी कर कर बहुत सारे आदमी बनाए गए हैं, मगर आप ध्यान से देखोगे तो आपको इसमें एक पैटर्न दिखेगा, आपको इसमें एक डे टू डे एक्टिविटी दिखेगी, आपको एक नॉर्मल जो जिंदगी चल रही होती है उसका एक सीन दिखेगा। अब एक सवाल उठता है, जो sculptures वगैरह को स्टडी करते हैं उनके पॉइंट ऑफ व्यू से बता रहा हूं, जब इसके ऊपर नक्काशी का काम किया गया होगा, शुरू किया गया होगा, उसके पहले देखिए यहाँ पर ये इस तरीके से कुछ आपका प्लेन पत्थर जैसा कुछ रहा होगा, ये जो है आपका इस तरीके से एक प्लेन पत्थर जैसा रहा होगा वक्त के आ, मगर उसके बाद ये जो नीचे का पोर्शन है उसकी बात कर रहा हूं, ये भी लगभग वैसा ही जैसे प्लेन पत्थर ऊपर का उसकी तरह से रहा होगा। फिर इसके ऊपर नक्काशियां करना शुरू करी और करते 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 इस तरीके का एक सीन बना दिया जिसमें हाथी, घोड़े, आदमी, आ, महिला, पुरुष सब आपको दिख रहे हैं और एक पर्टिकुलर सीन वगैरह जो है दिखाया गया।
अब इसको देखकर एक बात समझ में आ रही है कि बहुत हाई वर्कमैनशिप है। पत्थर पर छैनी हथौड़े की मदद से इस तरीके के sculptures बना देना जो इतने ढाई ढाई तीन तीन हजार साल बाद भी इतनी बढ़िया स्थिति में है और जिनको देखकर आपकी आंखें फटी की फटी रह जाएं कि भाई ये कैसे बना दिया, किस तरीके से इस तरीके का जो है आपने जो है पत्थर के ऊपर इस तरीके से, से जो है चीजों को काट के तराश दिया। जब इस तरीके के जब आप sculptures वगैरह देखते हो तो आपको समझ में आती है एक बात कि जिसने भी बनाया है उसकी वर्कमैनशिप जो थी, उसकी जो कला थी, बहुत एडवांस लेवल की थी, बहुत आला दर्जे की थी। यहीं से एक और सवाल उठता है, वो व्यक्ति जो इस तरीके के प्लेन पत्थरों के ऊपर, कभी तो जब इसके ऊपर बनाया नहीं गया होगा तब तो कभी तो ये भी प्लेन रहा होगा इस तरीके से, जैसे यहां पर या फिर यहां पर दिख रहा है। तो एक सवाल उठता है कि वो व्यक्ति जो इस तरीके के प्लेन पत्थरों पर ऐसी सजीव परिस्थितियां ड्रॉ कर देता है, एवं ही तो नहीं बनाएगा, क्योंकि इसमें बहुत एनर्जी, बहुत एफर्ट और बहुत टाइम लगा होगा। तो एवं ही तो बिना मतलब में, बिना किसी काम के उसने एवं ही तो इस तरीके का सीन जो है वो ड्रॉ नहीं कर दिया होगा। कुछ तो लॉजिक होगा, कुछ तो सेंस बने, कुछ तो रीजन रहा होगा जिसके कारण उसने इसको बनाया। तो यहीं से फिर एक, अब इसको और ज्यादा ध्यान से एनालाइज करोगे तो आपको इस पर्टिकुलर सीन में एक पैटर्न देखने को मिलेगा और इस पैटर्न को स्टडी करते करते आपको एक बात समझ में आ जाएगी कि जिसने बनाया था वो अभी बेवकूफ नहीं था, उसने ऐसी कुछ भी ड्रॉ नहीं कर दिया है और पेपर पे ड्रॉ नहीं किया गया, ध्यान रखिएगा पत्थर पे ड्रॉ किया है उसने, पत्थर पे कुछ भी नक्काशी नहीं कर दी है। ये जो चीज बनाई गई है ये बेसिकली इसका कुछ सेंस बनता है। अब इसका सेंस कैसे बनता है, वहीं से हमको हमारे इस सवाल का जवाब मिलेगा कि sculptures को पढ़ा कैसे जाता है। आपकी जो भी आपको शिल्प कला देखने को मिलती है, जो भी शिल्पकारों के द्वारा किया गया काम देखने को मिलता है, उसको कैसे स्टडी किया जाता है और कैसे उसमें से निष्कर्ष या फिर कंक्लूजन्स निकाले जाते हैं। देखिए ये जो पर्टिकुलर स्कल्पचर है इसमें एक देहात का सीन दिखाया गया है, एक रूरल सीन जो है वो बताया गया है। आपके जो आर्ट हिस्टोरियंस हैं जिन्होंने इसको स्टडी किया है वो इसको स्टडी करके इसका एनालिसिस कर कर इस निष्कर्ष पे निकले हैं कि ये सीन एक जातक की कथा से उठाया गया है और उस जातक की कथा का नाम है वेसांतरा जातका। वेसांतरा जातक या फिर वेसांतर जातक, जैसे भी आप बोलना चाहो। इंग्लिश में बोलोगे वेसांतरा जातका और अगर आप नॉर्मल हिंदी में बात करोगे तो वेसांतर जातक इसको कहा जाता है। एक कहानी है, उसका एक सीन जो है उसको इसके ऊपर डिपिक्ट किया गया है। उस सीन में ऐसी क्या खास बात है कि उसको डिपिक्ट किया गया? पहले उसके लिए हमको वेसांतर जातक की कहानी जो है वो पढ़ना पड़ेगी। वेसांतर जातक जातक की जो कहानी है वो बेसिकली एक बहुत दानी राजकुमार के बारे में, एक जेनरस प्रिंस की बात की गई है, किंग की बात नहीं की गई है, एक जेनरस प्रिंस की बात की गई है। उसकी कहानी है जो अपना सब कुछ एक ब्राह्मण को दान कर देता है, राजपाट, हाथी घोड़े जो भी आपके पास में धन धान्य धन धान्य था सब कुछ जो है उसको एक ब्राह्मण को दान कर देता है अपनी पत्नी और अपने बच्चों के साथ में, उसके बाद में और वो जंगल चला जाता है। तो ये जो है वेसांतर जातक की एक पर्टिकुलर कथा है और उसका सीन है। दो सवाल उठते हैं, पहला तो, और ये जो सीन आपको जो ये स्कल्पचर हमने कहां से उठाया है, सांची से। सांची में भी एक तोरण द्वार के ऊपर ये बना हुआ है। दो सवाल यहां से उठते हैं, पहला ये कि वेसांतर जातक की कथा किस खुशी में जो है स्कल्पचर ने बनाई गई है, स्कल्पचर में इसको किस खुशी में जो है बनाया गया है। दूसरा ये कि आपको कैसे पता चला है कि ये वेसांतर जातक की कथा है। तो पहला सवाल का जवाब ये बनता है कि भगवान बुद्ध ने भी अपना सब कुछ छोड़ दिया था, वो भी एक राजकुमार थे, राजा नहीं बने थे। ध्यान से देखिएगा यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, जनरस प्रिंस, ना कि जनरस किंग। तो वो भी एक राजकुमार थे, राजा नहीं बना थे, अपना सब कुछ त्याग कर वो एकदम मोक्ष और निर्वाण के रास्ते पे निकल गए। इसी तरीके से ये जो वेसांतर जातक का राजकुमार है, ये भी एग्जैक्टली वही काम कर रहा है जो भगवान बुद्ध ने किया था। तो भगवान बुद्ध से क्योंकि इसकी कहानी मिलती जुलती है, इसलिए इस कल्चर ने जो है तोरण द्वार के ऊपर इस पर्टिकुलर सीन को जो है डिपिक्ट किया है, जिसमें वेसांतर जातक की कथा बताई गई है और जिसमें राजकुमार अपना सब कुछ ब्राह्मण को दान करके अल्टीमेटली यहां से अपने वो जो सीन है शुरू होता है और यहां तक आते आते अपना सब कुछ छोड़ के जंगल में अपने पत्नी और बच्चों के साथ में चला जाता है। क्योंकि भगवान बुद्ध की कहानी से मिलती जुलती कहानी है, इसलिए इसको इसके ऊपर बनाया गया। एक ये पता चल गया। दूसरी बात यह कि भैया पता कैसे चला, ब्रह्मज्ञानी ज्ञान तो हुआ नहीं होगा, ब्रह्मवाणी हुई नहीं होगी कि उससे आपको सपना आ गया एकदम से कि वेसांतर जातक का ये सीन है। चलो मान लिया कि भगवान बुद्ध के साथ में मिलती जुलती स्थिति है, मगर तुम्हें कैसे पता चला कि वेसांतर जातक की ही कथा है? उसका जवाब यह है कि ये जो टाइम पीरियड है भगवान बुद्ध के अर्ली बुद्धिज्म वगैरह में जब आपके स्तूप वगैरह बनाए जा रहे हैं, महायाना बुद्धिज्म आने के पहले या उसके आसपास की वक्त में जब स्तूपों का निर्माण होना शुरू हो चुका है, उस वक्त में जो लिटरेचर लिखा जा रहा था, उसके भी थोड़ा सा पहले और उसके भी थोड़ा सा बाद में जो लिटरेचर लिखा जा रहा था, वो सारा का सारा जब स्टडी किया गया और ये जो पर्टिकुलर सीन है इसको देखा गया, इसके पैटर्न को समझा गया, तो फिर वो जो सीन जिसका पैटर्न आपको इस पर्टिकुलर स्कल्पचर पे देखने के लिए मिल रहा है, इसको स्टडी करके दस तरीकों से परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन और लॉजिक लगा लगा के आपने एक पैटर्न बनाया कि यहां से लेकर यहां तक में ये पर्टिकुलर जो सीन है वो कुछ कहता है, वो एक कहानी कह रहा है। और उसी को फिर आपने जितना लिटरेचर आपके पास में इस टाइम पीरियड में लिखा गया था जब उससे कंपेयर किया तो वेसांतर जातक की कहानी के साथ में ये काफी ज्यादा जो है मैच करता हुआ आपको समझ में आया। इस बेसिस पर फाइनली आपने ये निष्कर्ष निकाला कि ये जो है वेसांतर जातक की कथा का डिस्क्रिप्शन है, और क्योंकि भगवान बुद्ध से मिलती जुलती कहानी है इसलिए इसको वेसांतर जातक की कथा का डिस्क्रिप्शन एक सेंस बनाता भी है, इसका मतलब बनता है। अब यहां से अपने को यह समझ में आता है, ये बात क्लियर हो जाती है कि सिर्फ पत्थर पे देख लेने से आपको समझ में नहीं आएंगी चीजें कि ये किसने बनाई, क्यों बनाई, किस प्रयोजन से बनाई। उसके लिए उस कालखंड में जब ये सारा काम हो रहा था, उस कालखंड में उसके थोड़ा सा पहले और उसके थोड़ा सा बाद में जो आपके टेक्सुअल एविडेंसेस आपको मिलते हैं उसकी बहुत अच्छी और बहुत गहरी अंडरस्टैंडिंग होना आपको जरूरी है। नहीं तो फिर आप sculptures को या तो पढ़ नहीं पाओगे, और अगर पढ़ोगे तो गलत पढ़ोगे या गलत निष्कर्ष में निकलोगे। इसको और थोड़ा सा अच्छे से समझते हैं। लेट से आपके हाथ में कोई एक स्कल्पचर लग गया, जैसे ये इसके पहले वाला था, इसके पहले वाला जो था ये आप इस तरीके का कोई स्कल्पचर आपके हाथ में लग गया, पूरा आपने इसके जो भी कार्बन डेटिंग और सब कर करा के आपने अल्टीमेटली एक निष्कर्ष निकाला। एग्जांपल के लिए बता रहा हूं कि लेट से ये स्कल्पचर 200 बिफोर कॉमन एरा से 200 कॉमन एरा के बीच में बना होगा। चलें जी, इन 400 सालों के बीच में ये बना होगा। तो इस 400 सालों के बीच में जो दूसरे तरीके के स्कल्पचर ऐसे देखने को मिलेंगे आपको, उससे इसको कंपेयर करना पड़ेगा और बाकी सारे काम करना पड़ेंगे। यहां पर जो लिटरेचर आपका लिखा गया था उसके बारे में भी आपके पास में अंदाजा होना चाहिए।
जो लिटरेचर इस कालखंड में लिखा गया था उसके बारे में भी आपको अंदाजा होना चाहिए। इनफैक्ट जो इस कालखंड में लिखा गया था इसके भी पहले और ये जो टाइम पीरियड है इसके बाद में, ये सारा जो लिटरेचर आपका लिखा गया था उसके बारे में आपको अंदाजा होना चाहिए। अगर ऐसा नहीं होगा तो फिर आप स्कल्पचर को पढ़ोगे और आप उससे कोई सही निष्कर्ष नहीं निकाल पाओगे। जो टाइम पीरियड में उस कल्चर को बनाया गया है उसके पहले कोई कहानी घटी होगी, उसके बारे में भी आपको अंदाजा होना चाहिए, क्योंकि हो सकता है शायद वहां से इंस्पिरेशन मिल जाए। और उसके बाद के लिटरेचर के बारे में इसलिए पता होना चाहिए कि हो सकता है आपको उसमें कोई डिस्क्रिप्शन मिल जाए इस पर्टिकुलर स्कल्पचर के बारे में कि भैया इस पे ये जो पर्टिकुलर कहानी बनाई गई है क्यों बनाई गई है। तो इस तरीके से अपने को एक बात समझ में आती है, अगर आपने sculptures को स्टडी करना है, जनरली ये काम आर्ट हिस्टोरियंस करते हैं, वो हिस्टोरियंस जो sculptures को स्टडी करते हैं उन्हें आर्ट हिस्टोरियन बोला जाता है। तो अगर आपने sculptures को स्टडी करना है तो फिर आपको क्या करना पड़ेगा, आपको दो चीजें करना पड़ेंगी। एक तो आपको उस कालखंड में जितने भी तरीके के sculptures बनाए जा रहे हैं उसका अंदाजा होना चाहिए, वो कम्युनिटीज या फिर वो लोग जो sculptures बना रहे हैं उनके बारे में और उनके ट्रेडिशंस के बारे में आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए। एंड थर्ड, उस टाइम पीरियड में, उस कालखंड में जब वो स्कल्पचर बनाया गया उसके पहले और उसके बाद के आ, कुछ सब्सिक्वेंट ईयर्स में आपका जो लिटरेचर वगैरह लिखा गया, कुछ सब्सिक्वेंट कालखंड में जो लिटरेचर लिखा गया उसका आपको एक सही अंदाजा होना चाहिए। अगर वो नहीं है तो फिर आप सही तरीके से स्कल्पचर रीड नहीं कर पाओगे। और अगर आपके पास वो अंदाजा है, अगर आपके पास वो नॉलेज है, तो फिर आप सही तरीके से स्कल्पचर को स्टडी कर सकते हो और आप सही निष्कर्षों पर पहुंच सकते हो। चले जी आगे बढ़ते हैं। तो अब बुद्धिस्ट sculptures की अगर बात की जाए, क्योंकि हमारा जो इस चैप्टर का मेन थीम है वो बुद्धिज्म है, अगर आप बुद्धिस्ट sculptures की बात करते हो तो बुद्धिस्ट sculptures को समझने के लिए भगवान बुद्ध से रिलेटेड जो भी आपका दूसरा लिटरेचर लिखा गया है, त्रिपिटक हो गया या फिर दूसरी जो आपकी किताबें हो गई, वो तो स्टडी की जाती हैं, मगर भगवान बुद्ध के को पॉइंट ऑफ व्यू बनाकर जिस तरीके का स्कल्पचर बनाया गया, भगवान बुद्ध को डिपिक्ट करने के लिए जिस तरीके का स्कल्पचर बनाया गया, उसको ज्यादा अच्छे से समझने के लिए हिस्टोरियंस क्या करते हैं कि भगवान बुद्ध की जितनी भी हेगियोग्राफीज लिखी गई हैं उनको भी स्टडी करते हैं। हेगियोग्राफी का मतलब क्या होता है, किसी भी गुरु या किसी भी संत की मृत्यु के बाद में अगर उसके फॉलोअर्स, अगर उनके फॉलोअर्स उनके बारे में उनकी आत्मकथा लिखते हैं, कई सारी अगर इस तरीके की आत्मकथाएं लिखी जाती हैं तो उनको हेगियोग्राफी कहा जाता है। किसके द्वारा? एक ऐसे व्यक्ति के द्वारा जो उनका फॉलोअर रहा हो। जैसे भगवान बुद्ध की मृत्यु के बाद में उनके जो फॉलोअर्स थे उन्होंने उनकी जितनी भी आपकी बायोग्राफीज वगैरह लिखी हैं या जितनी भी आत्मकथाएं लिखी हैं, जितना भी उनकी जीवन की गाथा के बारे में बातचीत करी है, उसको हम लोग हेगियोग्राफी कहते हैं। तो इस तरीके की हेगियोग्राफीज वगैरह को भी जो है बुद्धिस्ट sculptures को समझने के लिए हिस्टोरियंस पढ़ते हैं और उसकी मदद से उनको बुद्धा को समझने में, बुद्धा की लाइफ से जो भी चीजें हुई हैं उनको समझने में एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग मिलती है। अगर आप हेगियोग्राफी के अनुसार चलें तो भगवान बुद्ध जो हैं उनको मेडिटेशन करते हुए एनलाइटनमेंट मिला था बोधि ट्री के नीचे। ये बात लगभग हर आपकी हेगियोग्राफी में निकल कर आती है और वहीं से ये जो है एक आपने एकदम पत्थर की लकीर की तरह क्लियर है, एकदम पानी की तरह साफ है कि एनलाइटनमेंट उनको किस तरह से मिला था। मजे की बात यह है कि जब शुरुआती sculptures की आप बात करते हैं, अर्ली sculptures को आप स्टडी करते हैं, तब कहीं पर भी आपको इस तरीके के स्कल्पचर देखने के लिए नहीं मिलते जिसमें भगवान बुद्ध को किसी पेड़ के नीचे बैठकर मेडिटेट करते हुए दिखाया जा रहा हो। बाद में इस तरीके के स्कल्पचर बनाए गए थे, मैं उससे इनकार नहीं करता, मगर अर्ली बुद्धिज्म की अगर बात की जाए, जब sculptures वगैरह बनना शुरू हुए थे तब ऐसे sculptures आपको ऐसा देखने के लिए नहीं मिलते हैं जिसमें भगवान बुद्ध एक आपका पेड़ के नीचे बैठे हुए और मेडिटेशन वगैरह कर रहे हैं। इस तरीके के sculptures आपको देखने के लिए मिलते ही नहीं है। अब पैराडॉक्स देखिए, एक जगह आप आपके जितने भी हेगियोग्राफीज हैं उसमें आप क्या बोल रहे हो कि भगवान बुद्ध बैठे एक बोधि ट्री के नीचे बुद्ध गया में मेडिटेशन करना शुरू किया और करते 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 अल्टीमेटली उनको एनलाइटनमेंट या फिर केवल ज्ञान की प्राप्ति हुई। अब जो sculptures अर्ली बुद्धिज्म में बनाए जा रहे हैं वहां पर क्या मजा, वहां पर क्या बात निकल कर आ रही है? वहां यह निकल कर आ रहा है कि भगवान बुद्ध को दिखाने के लिए sculptures को sculptures वगैरह में इस तरीके के आपको सीन ही देखने के लिए नहीं मिल रहे जिसमें एक व्यक्ति एक पेड़ के नीचे बैठा और ध्यान लगा के बैठा हो। तो यहां पर यह पैराडॉक्स वगैरह निकल कर आया। इसकी जगह पर आपके जो आ, अब ये जो चीज है आपको देखने को मिलती नहीं है शुरुआती sculptures में। मेडिटेशन इन्होंने कैसे हासिल किया वो आपको टेक्स्ट में पता चल गया, मगर उस चीज को दिखाने के लिए भगवान बुद्ध के इस पर्टिकुलर एनलाइटनमेंट के फेज को दिखाने के लिए या फिर इसके बाद की या उसके पहले की स्थितियों को दिखाने के लिए भी sculptures ने भगवान बुद्ध को एक पेड़ के नीचे बैठा हुआ बताया नहीं, इंसान के फॉर्म में कभी भी उनको डिपिक्ट किया ही नहीं गया। इसकी जगह पर उन्होंने क्या किया, उसकी जगह पर उन्होंने सिंबल्स का इस्तेमाल किया है और इन सिंबल्स वगैरह की मदद से भगवान बुद्ध को जो है डिपिक्ट किया। अब अपने को ये सिंबल्स वगैरह की मदद से डिपिक्ट किया, इसीलिए पता चल पाया कि आपको इन सिंबल्स का जो जिक्र है ये आपको भगवान बुद्ध की हेगियोग्राफीज में देखने के लिए मिलता है। तो क्या बातें अपने को यहां से निकल कर आती हैं कि भगवान बुद्ध ने एनलाइटनमेंट कैसे हासिल किया उसके बारे में आपको पता चलता है sculptures से। मगर sculptures में जब आप देखोगे तो ये पर्टिकुलर एनलाइटनमेंट का सीन कभी बताया ही नहीं जाता, भगवान बुद्ध को कभी मनुष्य के रूप में शो ही नहीं किया जाता। इसकी जगह पर क्या किया जाता है, अलग अलग सिंबल्स का इस्तेमाल किया जाता है भगवान बुद्ध के प्रेजेंस को शो करने के लिए। और अपने को कैसे पता चलता है कि इन सिंबल्स के तहत भगवान बुद्ध को बताया जा रहा है, क्योंकि हम लोगों ने लिटरेचर पढ़ा हुआ है जो भगवान बुद्ध से रिलेटेड है, उसमें कौन कौन से सिंबल्स उनके साथ में अटैच अटैच किए गए थे या किस तरीके के सिंबल्स से उनको डिपिक्ट किया जाता था उसका जिक्र आपको देखने को मिल जाता है। तो sculptures को स्टडी करने के लिए लिटरेचर स्टडी करना इंपॉर्टेंट होता है, ये बात अपने को यहां से समझ में आती है। आगे अब हम लोग ये देखेंगे कि भगवान बुद्ध के साथ में कौन कौन से आपके जो सिंबल्स थे उनको अटैच किया गया था और उससे रिलेटेड किस तरीके के sculptures वगैरह बनाए जाते थे। अब हम लोग बातचीत करेंगे उन सिंबल्स के बारे में जिनकी मदद से भगवान बुद्ध को डिस्क्राइब किया जाता है या फिर भगवान बुद्ध की जिंदगी के अलग अलग फेजेस को या बुद्धिज्म के जो अलग अलग फेजेस भगवान बुद्ध के साथ में आगे बढ़े उनको डिस्क्राइब किया जाता है। सबसे पहला जो सिंबल इस्तेमाल किया जाता है वो है एक एम्प्टी सीट का। एक खाली आपकी कुर्सी दिखाई जाती है या फिर एक खाली आपको आसन दिखाया जाता है। ये जो एम्प्टी सीट दिखाई जा रही है ये एक इंडिकेशन है कि भगवान बुद्ध के मेडिटेशन के स्टेट का। भगवान बुद्ध ध्यान लगा रहे हैं, इस चीज को sculptures में कैसे दिखाया जाता है? एम्प्टी सीट की मदद से। अपने को कैसे पता चला? हेगियोग्राफीज वगैरह में इसका अच्छा खासा जो है जिक्र देखने के लिए मिलता है कि भगवान बुद्ध को इंडिकेट करने के लिए आप एक ऐसा खाली आसन दिखा रहे हैं। इसका क्या मतलब हो गया? भगवान बुद्ध जो है मेडिटेट कर रहे हैं, इस चीज को आप सिंबॉलिक तरीके से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। दूसरा, अगर आपको कहीं पे किसी स्कल्पचर पे स्तूप बना हुआ देख, देखने को मिलता है तो ये भगवान बुद्ध की महापरिनिर्वाण की का, का, या फिर महापरिनिर्वाण जिसको इसमें पाली भाषा में कहा जाता है महापरिनिब्बाना, या फिर हिंदी में अगर हम लोग इसको बोलेंगे महापरिनिर्वाण, महापरिनिर्वाण को जो है बता रहा है, यानी कि जब उन्होंने अपनी देह का त्याग किया था उस पर्टिकुलर स्थिति को जो है बताने के लिए स्तूप को दिखाया गया। तीसरा, अगर कहीं पर आपको एक व्हील देखने के लिए मिलता है तो ये इंडिकेट करता है सारनाथ में भगवान बुद्ध ने जो अपना पहला सरमन दिया था, जो अपने पहले प्रवचन दिए थे आपको एनलाइटनमेंट होने के बाद में, जब बोध गया में इनको अल्टीमेटली केवल ज्ञान की प्राप्ति हुई, एनलाइटनमेंट इनको मिल गया, उसके बाद सारनाथ में जब इन्होंने अपना पहला प्रवचन दिया था उसको इंडिकेट करने के लिए व्हील का इस्तेमाल किया जाता है। आज की तारीख में भारत का जो आपका जो मैप, भारत का जो आपका ट्राई कलर है, तिरंगा है, उसमें भी जो व्हील लिया जाता है वो यहीं से इंस्पायर्ड है। धर्म चक्र वगैरह को भी वो डिस्क्राइब करता है। तो सारनाथ में भगवान बुद्ध का दिया गया पहला सरमन आपका एक व्हील वगैरह की मदद से, इस तरीके का जो व्हील है उसकी मदद से इंडिकेट किया जाता है। कई जगहों पर फिर आपको पेड़ वगैरह भी देखने के लिए मिलते हैं, तो वो पेड़ जो है भगवान बुद्ध को जो एनलाइटनमेंट वगैरह मिला था उस पर्टिकुलर इवेंट को दिखाने के लिए, या फिर आ, किसी और पर्टिकुलर परिस्थिति में अगर कहीं पे कोई वाद विवाद चल रहा है, कोई डिबेट हो रही है, कहीं पे किसी को प्रीच कर रहे हैं, कोई इस तरीके के जो इंपॉर्टेंट आपके जब उन्होंने सरमन्स वगैरह देना शुरू कर दिए थे, टीचिंग शुरू कर दी थी, तो उसको दिखाने के लिए, सिंबलाइज करने के लिए पेड़ वगैरह जो है इसको भी बनाकर बताया जाता है। तो ये आपके कुछ सिंबल्स वगैरह हैं जिसकी मदद से भगवान बुद्ध की लाइफ को डिपिक्ट किया जाता है। और ये हम लोगों को कैसे समझ में आता है कि इन्हीं सिंबल्स की मदद से यही चीजें डिपिक्ट की जा रही हैं, क्योंकि हमने दो तीन चीजें करी हैं। एक तो लिटरेचर हमने अच्छे से पढ़ा है, फैमिलराइज किया है अपने आप को, उस लिटरेचर को ढंग से समझा है जो भगवान बुद्ध से रिलेटेड कहीं से भी जरा सा भी जुड़ा हुआ, सब कुछ हम लोगों ने पढ़ा, उसकी मदद से हमको ज्ञान मिला। दूसरी चीज ये कि जो भी ट्रेडिशंस वगैरह चल रहे हैं उन लोगों के जिन्होंने इसको बनाया था, उन उन शिल्पकारों के ट्रेडिशंस वगैरह के बारे में हम लोगों ने जानकारी हासिल करने की कोशिश करी, उनको समझने की कोशिश करी कि किस तरीके के ट्रेडिशंस को फॉलो करते थे, और वहां से भी हमको इसका काफी ज्यादा अंदाजा जो है मिला है। चलें अब देखते हैं।
जैसे अब ये यहाँ पर आ, ये एक व्हील जो है ये बनाया गया है, तो आ, यहीं से जो आपका तिरंगे का जो व्हील है उसके भी इंस्पिरेशन उठाई गई है। अब जहां पे आपको इस तरीके से एक व्हील बना हुआ दिखेगा, setting in motion the wheel of dharma या धम्मा, धम्म का व्हील जो है या धर्म का जो व्हील है उसको दिखा, या धर्म चक्र जिसको हम लोग कहते हैं उसका इंडिकेशन है। जहां पर आपको व्हील मिलेगा, क्योंकि हमको पहले से पता है कि व्हील का क्या इंडिकेशन है, तो हम लोग क्या है समझ जाएंगे कि ये पहले सरमन की बात हो रही है या धर्म चक्र प्रवर्तन, जो धर्म चक्र की बातचीत की गई है उसका इंडिकेशन है। ये आपको यहां से समझ में आ जाएगा। ये जो सिंबल है जिसमें जैसे ही आपको चक्र दिखा या व्हील दिखा, पहली चीज ये कि भगवान बुद्ध से रिलेटेड है या बुद्धिज्म से रिलेटेड है, और उसमें भी कहां से रिलेटेड है, सारनाथ का पहला सरमन या फिर धर्म चक्र प्रवर्तन के बारे में जो बातचीत की गई है, धर्म चक्र और की धर्म का चक्र या धर्म का पहिया घूमता है, इस तरीके जो भी उन्होंने बात करी थी उसका इंडिकेशन है। तो ये एक सिंबल है जिसकी मदद से भगवान बुद्ध को ना डिपिक्ट कर कर भी भगवान बुद्ध के बारे में बातचीत की जा रही है, या फिर एक इंडिकेशन दे दिया गया है कि भगवान बुद्ध से रिलेटेड है। अगला देखिए, अब यहां पर आपको यह स्तूप बना हुआ देखने को मिलता है। इस तरीके से एक स्तूप जो है उसको आपने ड्रॉ किया है। ये क्या बता रहा है? ये बता रहा है महापरिनिर्वाण। अब यहां पे जो स्तूप की वर्शिप हो रही है तो ये बेसिकली भगवान बुद्ध की वर्शिप कर रहे हैं, ये दिखाया गया है। प्लस ये बताया गया है कि इस वक्त तक भगवान बुद्ध जो है महापरिनिर्वाण हासिल कर चुके हैं, महापरिनिब्बाना या महापरिनिर्वाणा जो है उनको मिल चुका है, ये इस बात का इंडिकेशन है। अगला देखिए, इस तरीके से अब यहां पर एक ये ट्री बनाया हुआ है, ये पेड़ बना हुआ है और उसके नीचे ये खाली आसन है और उसके चारों तरफ लोग बैठे हुए हैं। ये बोधि ट्री की जो है वर्शिप कर रहे हैं। ये दो चीजें बता रही हैं। एक तो ये ये बता रहा है भगवान बुद्ध की जो जिंदगी है, पेड़ आ गया तो इसका मतलब ये कि भगवान बुद्ध की जिंदगी से रिलेटेड एक इवेंट है। और कौन सा इवेंट है? जब उनको केवल ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, जब उन्होंने एनलाइटनमेंट हासिल किया था। एक तो आपको यह बात यहां से पता चल रही है। दूसरा ये कि खाली आसन आपको यहां पे देखने को मिल रहा है, इसका मतलब अभी क्या केवल ज्ञान प्राप्त हुआ नहीं, अभी भगवान बुद्ध मेडिटेशन में बैठे हुए हैं, ज्ञान अल्टीमेटली उनको मिलेगा मेडिटेशन की स्टेट में एक वक्त पे, और उसके बाद में फिर वो भगवान सिद्धार्थ गौतम जो है या गौतम सिद्धार्थ जो है वो भगवान गौतम बुद्ध या सिर्फ बुद्ध कहलाते हैं। तो इसको याद रखना है अपने को, ये पर्टिकुलर चीज जो है ध्यान रखना है। और उस बोधि ट्री की वर्शिप वगैरह जो है यहाँ पे दिखाई गई है। तो बेसिकली यहाँ पे यही बताया जा रहा है कि अलग अलग सिंबल्स की मदद से भगवान बुद्ध को इंसान के रूप में ना दिखाकर अलग अलग सिंबल्स की मदद से किस तरीके से दिखाया जाता था और कौन से सिंबल का क्या मतलब होता था। और ये सब हम लोग sculptures को पढ़कर कैसे पता कर पा रहे हैं, क्योंकि हम लोगों ने इससे रिलेटेड लिटरेचर वगैरह को अच्छे से स्टडी किया है और उसकी मदद से हम लोग ये निष्कर्ष या कंक्लूजन्स निकाल पा रहे हैं। इसके बाद अब हम लोग कुछ ऐसे ट्रेडिशंस की भी बात करेंगे जिनके बारे में हमको सांची में जानकारी मिलती है, मगर उनका बुद्धिज्म से एज सच कोई खास रिलेशनशिप नहीं था। अब थोड़ा सा हम लोग उसको देखेंगे। अभी तक हमने जो भी बातचीत करी है भगवान बुद्ध की लाइफ से रिलेटेड था, स्कल्पचर देखकर अगर आपको पहले से पता है तो आप बता सकते थे कि ये भगवान बुद्ध से रिलेटेड और भगवान बुद्ध की लाइफ से रिलेटेड ये इवेंट को डिस्क्राइब कर रहा है। अब और भी कुछ चीजें हमको सांची में मिली हैं जिनका एज सच बुद्धिज्म से या भगवान बुद्ध की लाइफ से लेना देना नहीं है, उनके बारे में थोड़ा बातचीत करेंगे।
तो ये तो इसके पहले के जितने sculptures वगैरह हो गए वो कैसे थे, भगवान बुद्ध की लाइफ से रिलेटेड है या फिर किसी जातक की कथा को बता रहे हैं और क्योंकि वो कथा भगवान बुद्ध की लाइफ से मिलती जुलती है तो उसको आपने तोरण द्वार पे बना दिया एंड ऑल that. कुछ ऐसे sculptures भी आपको सांची में देखने को मिलते हैं जिससे आपको यह समझ में आता है कि ये भगवान बुद्ध से रिलेटेड बिल्कुल नहीं है, प्लस बुद्धिज्म का जो बेसिक आइडिया है उससे भी इनका कोई खास लेना देना नहीं है, ठीक है। कुछ आपको ऐसे भी sculptures वगैरह देखने को मिले, इनफैक्ट जो आपका तोरण द्वार है वहीं पर आपको देखने को मिले हैं और भी बाकी जो जगह है वहां पर आपको देखने को मिले हैं, और उनको देखकर साफ समझ में आता है कि ये किसी भी तरीके से भगवान बुद्ध की जिंदगी से रिलेटेड नहीं है, ना ही ये बुद्धिस्ट आइडिया से किसी भी तरीके से इंस्पायर्ड है। इसमें एक पर्टिकुलर जो स्कल्पचर है उसमें एक बहुत खूबसूरत सी एक महिला है जो एक पेड़ को पकड़कर झूला झूल रही है। इस तरीके से एक पर्टिकुलर स्कल्पचर आपको देखने को मिलता है। पहले वो स्कल्पचर हम लोग देख लेते हैं, फिर आगे बात करेंगे। ये देखिए, ये तोरण द्वार पे आपने स्कल्पचर बनाया हुआ है, इसमें एक महिला है जो इस तरीके से एक पेड़ को पकड़ के खड़ी हुई है और ऐसा लग रहा है जैसे वो इससे झूला झूल रही हैं। साइड में एक हाथी बनाया हुआ है और बाकी सारी चीजें जो है बनाई गई हैं। अब बुद्धिस्ट लिटरेचर में ऐसा कहीं पे किसी महिला का जिक्र आता ही नहीं है जो एक पेड़ पकड़ के खड़ी है और झूला झूल रही है, या फिर इस तरीके की महिला जो किसी पेड़ को पकड़ के खड़ी है या किसी और चीज को पकड़ के खड़ी हुई है या वो झूला झूल रही है। इस तरीके का बुद्धिस्ट लिटरेचर में कहीं से कहीं तक कोई डिस्क्रिप्शन नहीं आता। तो एक बात तो क्लियर हो गई यहां से कि ये जो पर्टिकुलर आपका स्कल्पचर बनाया गया है इसका बुद्धिज्म से एज सच कोई लेना देना नहीं है, बुद्धिज्म के आइडिया से कोई लेना देना नहीं है, भगवान गौतम बुद्ध से कोई लेना देना नहीं है, ना उनकी जिंदगी से कोई लेना देना है। मगर मजे की बात यह है कि ये सांची के तोरण द्वार पे आपको देखने के लिए मिलता है और सामने वाले ने बहुत मेहनत से इसको ड्रॉ किया है, यह बात भी साफ साफ समझ में आ रही। नहीं तो एक पत्थर के स्लैब को इस तरीके से काट के ऐसा स्कल्पचर बनाना मतलब कोई आसान बात नहीं है, बहुत मुश्किल काम है। और उसमें जब वो इस तरीके का sculptures बना रहा है तो उसका कुछ तो मतलब होगा। आज की तारीख में आपके जो जो स्पेकुलेशंस वगैरह लगाए गए हैं और खूब आपने परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन लगा के कि ये हो सकता है, ये हो सकता है, ये हो सकता है, कर करा के फाइनली हिस्टोरियंस इस निष्कर्ष पे पहुंचे हैं कि ये शलभ जनिका है। ये जो स्कल्पचर में महिला दिखाई गई है ये महिला शलभ जनिका है। अब शलभ जनिका क्या है उसके बारे में हम लोग बातचीत करेंगे, मगर इतना आपको ध्यान में रखना है कि शलभ जनिका का एज सच बुद्धिज्म से कोई लेना देना बिल्कुल नहीं है, वो बुद्धिज्म से रिलेटेड नहीं है, वो एक अलग अपना उनकी एक अलग कहानी है, एक अलग डिस्क्रिप्शन है। मगर उसका उसका जो आपको अगर तोरण द्वार पे बना हुआ इस तरीके से इतना शानदार स्कल्पचर देखने को मिलता है तो इससे एक बात समझ में आती है कि बुद्धिज्म के जो स्तूप वगैरह बनाए गए थे उसमें जरूरी नहीं है कि हर बार भगवान बुद्ध से रिलेटेड ही चीजें जुड़े देखने को मिले, कुछ ऐसी चीजें भी देखने को मिली हैं उसमें जो नॉन बुद्धिस्ट थी, जिनका एज सच बुद्धिस्ट ओरिजिन नहीं था। उसमें से एक जो है आपकी ये शलभ जनिका है। तो शलभ जनिका का स्कल्पचर जिसमें ये पकड़ के वो पेड़ की बेल झूल रही है या फिर इस तरीके से लग रहा है कि पकड़ के खड़ी हुई है।
बिलीव यह है कि शलभ जनिका बेसिकली वो महिला थी जिन्होंने अगर किसी को टच कर लिया या किसी पेड़ वगैरह को टच कर लिया तो उसमें फल और फूल आने लगते थे, ठीक है। बिलीव यह था कि शलभ जनिका या तो देवी मान लीजिए या फिर वो महिला मान लीजिए, जिन्होंने अगर किसी पेड़ को टच कर दिया तो उसके टच से आपके उस पेड़ में फ्लावर आने लगेंगे, फ्रूट्स आने लगेंगे, फल फूल आने लगेंगे। तो बेसिकली ये जो एक इंडिकेशन है कि शलभ जनिका नाम की एक महिला है जिसने अगर किसी पेड़ को छू लिया तो उससे उसमें फल फूल आने। तो ये जो सिंबल्स वगैरह थे ये प्री बुद्धिस्ट थे, भगवान बुद्ध के पहले से ये सिंबल्स वगैरह और ये शलभ जनिका की कहानियां, इस तरीके की चीजें जो है एग्जिस्ट करती थी। अब शलभ जनिका का जो ये सिंबल है जिसमें एक महिला को ऐसा बताया गया है कि उसने अगर छू लिया पेड़ को तो उसमें फूल आने लगेंगे, वो उसमें बाकायदा फल आने लगेंगे, ये एक ऑस्पिशियस सिंबल है। और इस तरीके के ऑस्पिशियस या पवित्र सिंबल्स वगैरह को या फिर गुड लक के या फॉर्च्यून के सिंबल्स को भी जो है स्तूपा का जब डेकोरेशन किया गया, जब स्तूप को डेकोरेट किया गया तो उसमें इंटीग्रेट किया गया। यहां से अभी जो शलभ जनिका का मोटिव है ये अपने को एक बात बताता है कि बहुत से लोग जो बुद्धिज्म में आके अल्टीमेटली उन्होंने जिन्होंने बौद्ध धर्म को स्वीकार किया वो अपने साथ में अपने खुद के भी बिलीफ्स लेकर आए थे और भगवान बुद्ध के या जो बौद्ध धर्म के पहले के जो बिलीफ्स थे, प्री बुद्धिस्ट बिलीफ्स, उनको भी लेकर आए थे। तो वो सारे ये शलभ जनिका का तोरण द्वार के ऊपर मिलना और इस तरीके के सिंबल्स वगैरह का स्तूप के डेकोरेशन में इंटीग्रेट करना इस बात का अकाट्य प्रमाण है कि वो सारे लोग जिन्होंने बुद्धिज्म को अपनाया, जो बौद्ध धर्म में आए, वो अपने साथ में नॉन बुद्धिस्ट प्रैक्टिसेस और अपने आइडियाज और बिलीफ्स को भी लेकर आए थे और वो साथ में इनके पहले के जो बुद्धिज्म के प्री बुद्धिस्ट आइडियाज वगैरह चल रहे थे वो भी इसमें इसमें मिलते चले गए। नतीजा ये निकला कि इन सब का जो इन ये सारी चीजें जो है एनरिच करती गई, बुद्धिज्म जो है वो काफी ज्यादा रिच होता गया। एंड ये सारी चीजें आपको सांची में देखने को मिलती हैं। काफी सारे जो मोटिव्स वगैरह हैं या ये इस तरीके के जो अलग अलग ट्रेडिशंस थे, जो या तो पहले प्री बुद्धिस्ट थे या फिर आपका नॉन बुद्धिस्ट ट्रेडिशंस के लोग जो फॉलोअर्स आके बुद्धिज्म में जुड़े, जिन्होंने बौद्ध धर्म स्वीकार किया, उन सबका जो आपको ट्रेडिशन वगैरह है, सारी चीजें जो है भगवान ये आपका सांची का जो स्तूप है यहां पर आपको मोटिव्स वगैरह में, sculptures वगैरह में देखने के लिए मिलती हैं। चलें जी आगे बढ़ते हैं। अब यहां पे काफी सारे एनिमल्स वगैरह का डिपिक्शन भी आपको देखने के लिए मिलता है। फिर वही बात आ जाती है कि जानवरों का डिपिक्शन ऐसा ही नहीं कर दिया गया, उसका भी एक इंडिकेशन है, उसका भी एक मतलब है। जनरली जिन एनिमल्स का डिपिक्शन आपको देखने के लिए मिलता है, पहला हो गया आपका एलिफेंट, दूसरे हो गए हॉर्सेस, तीसरे हो गए मंकीज और इसके अलावा काफी सारे कैटल्स वगैरह। इस तरीके के जानवरों का भी आपको काफी सारा जो है डिपिक्शन देखने के लिए स्तूप के अलग अलग जगहों पर sculptures में देखने के लिए मिलता है। और इन सब की मदद से कई बार बहुत सारी जो जातक कथाएं हैं उनको भी बताया जाता है। कई सारी जातक कथाओं को भी जो है इन सारे एनिमल्स वगैरह के sculptures वगैरह बनाकर इनकी मदद से जो है उनको कहा जाता है। इसी तरीके से कई बार आपके जो एनिमल्स वगैरह हैं वो इंसान की जिंदगी में उसके जो अलग-अलग भाव हैं, अलग-अलग विचार हैं, उनको एट्रीब्यूट, उन अलग-अलग ह्यूमन एट्रीब्यूट्स को इंडिकेट करने के लिए भी जो है इन एनिमल मोटिव्स का इस्तेमाल एज सच किया जाता है। जैसे एग्जांपल के लिए कहीं पर अगर हाथी का इस्तेमाल किया गया है तो हाथी की मदद से या तो आपने जातक की किसी कथा को कहा है जिसमें हाथी का सेंट्रल कैरेक्टर बना के कोई बात कही गई होगी, और अगर इंसान के किसी जिंदगी के पहलू को समझाने के लिए, किसी ह्यूमन एस्पेक्ट को समझाने के लिए अगर आप जानवरों का इस्तेमाल कर रहे हो तो और हाथी का इस्तेमाल किया गया है तो फिर वो वहां पर स्ट्रेंथ और विजडम बता रहा है। जैसे भगवान गणेश को भी बुद्धि और बुद्धि का देवता माना जाता है, बार बार हम लोग शुरुआत के पहले जो है उनकी पूजा करते हैं किसी भी चीज के पहले, तो स्ट्रेंथ और विजडम वगैरह जो है ये एक इंडिकेशन है कि हम लोग उनको एक सिंबल के तौर पे पूज रहे हैं। वही चीज आपको यहां पे देखने को मिल रही है कि स्ट्रेंथ और विजडम को एक मनुष्य में दिखाना है तो मनुष्य को ना बना के वहां पर एलिफेंट डिस्क्राइब कर दिया जाए, एलिफेंट को डिपिक्ट कर दिया जाए। देखें ऐसे, अब जैसे यहां पर जातक की पूरी एक कथा सुनाई जा रही है, उसमें अगर एलिफेंट आ जाएगा तो वो एक कहानी का पात्र हो गया और उसकी मदद से कोई बात कही जा रही है, और कहीं पर एज सच आपने एनिमल मोटिव सिर्फ एक हाथी बना के इस तरीके से छोड़ दिया, तो ये एक इंडिकेशन है एक मनुष्य की जिंदगी में स्ट्रेंथ और विजडम का, कि आप हाथी की तरह होना चाहिए, आपके पास विजडम भी होनी चाहिए और आपके पास में स्ट्रेंथ भी होनी चाहिए। इस तरीके से एक पर्टिकुलर इंडिकेशन जो है इसका दिया जाता है। और देख लेते हैं इसी तरह से। अब एक मोटिव आपको देखने के लिए मिलता है जिसमें एक महिला है और उसके दोनों तरफ जो है आपके कमल के फूल और एलिफेंट आपको देखने को मिलते हैं, और ये एलिफेंट आपको ऐसे लग रहे हैं कि उस महिला के ऊपर पानी स्प्रिंकल कर कर उसका अभिषेक कर रहे हैं। ये पहले मोटिव देख लेते हैं। ये देखिए, एक महिला है, उनके दोनों तरफ आपके हाथी और यहाँ पे कमल के फूल, और ये ऐसा लग रहा है कि उनके ऊपर पानी से अभिषेक कर रहे हैं। वही चीज आपको यहां देखने को मिलती है, एक महिला बैठी है, कमल के फूल बने हुए हैं और हाथी जो है अभिषेक कर रहे हैं। तो ये जो मोटिव आपको देखने को मिलता है, ये मोटिव आपको आ, क्या बता रहा है, कई लोग इस मोटिव को लेकर डिवाइडेड है। अब आ, कुछ हिस्टोरियंस का मानना यह है कि ये माया है जो भगवान बुद्ध की माता जी हैं, उनको बताया गया। कई लोगों का कहना यह है कि ये गजलक्ष्मी है जो कुछ गुड फॉर्च्यून की गॉडेस है। तो अब यहां से एक बात निकल कर आती है, इसको अगर गजलक्ष्मी माना जाए, और गजलक्ष्मी ज्यादा सटीक बैठता है क्योंकि गजलक्ष्मी का डिस्क्रिप्शन इसके अलावा भी कई जगहों पर आपको ऐसे ही देखने को मिलता है। माया का जिक्र आपको जनरली इस तरीके से देखने को नहीं मिलता जो भगवान गौतम बुद्ध की मां थी, मगर गजलक्ष्मी का डिस्क्रिप्शन आपको ऐसा देखने के लिए मिलता है। तो फिर यहां से वही बात निकल कर आती है कि बुद्धिज्म ने भगवान बुद्ध को अल्टीमेट गॉड मान लिया, तो वो बात यहीं पे खत्म नहीं हो गई, उसने दूसरे ट्रेडिशन से भी लोगों को, दूसरे ट्रेडिशन के भी बिलीफ्स को अडॉप्ट किया है। अगर गजलक्ष्मी की आपका मोटिव यहां इस तरीके से बना हुआ मिल रहा है आपको बुद्धिस्ट स्तूपों पे, और बकायदा इनको देवी माना गया है, इनको बकायदा गुड फॉर्च्यून की देवी माना गया है, धन संपदा की अगर देवी माना गया है, और इसका मोटिव आपको बुद्धिस्ट आपके स्तूपों पे देखने को मिल रहा है, इट्स अ क्लियर इंडिकेशन कि ये नॉन बुद्धिस्ट या फिर प्री बुद्धिस्ट ट्रेडिशन है जिसको बुद्धिज्म में अडॉप्ट किया गया है। तो यहां से फिर वही बात निकल कर आती है कि वो लोग जो बौद्ध धर्म में आए अपने साथ अपने बिलीफ्स और अपनी प्रैक्टिसेस लेकर आए, और उससे उसको बौद्ध धर्म ने बाकायदा लिबरली अडॉप्ट किया, और उसके कारण आपके स्तूप वगैरह पे एनरिचमेंट देखने को मिलता है। बुद्ध बौद्ध धर्म की जो डाइवर्सिटीज हैं और उसमें इतना जो एनरिचमेंट हुआ है वो भी इसलिए देखने को मिला कि उसने सबको स्वीकार कर लिया। और देख लेते हैं, कई सारे आपके ऐसे पिलर्स वगैरह हैं जिस पर आपको सरपेंट वगैरह देखने को मिले हैं, आपको सांप जो, जो है वो बने हुए देखने को मिले हैं। जैसे इस तरीके से आपका एक पिलर है, उस पर इस तरीके से सांप जो है लिपटा हुआ बनाया गया है, या फिर आपका जो गोल एक स्ट्रक्चर है उसमें आपके शेषनाग की फोटोग्राफ देखने को मिल रही है। इस तरीके से आपको सरपेंट्स वगैरह भी जो है कई जगहों पर देखने को मिलते हैं। अब सरपेंट्स के जो ट्रेडिशंस हैं कि भाई सांप को क्यों बनाया जाता था, इसका आपको कहीं किसी ट्रेडिशन में जिक्र नहीं मिलता। इसका मतलब यह हुआ कि वो ट्रेडिशन के लोग जिन्होंने ये आपके सांपों को डिस्क्राइब किया है, सांपों को बनाया है, उन्होंने क्योंकि अपने रिटर्न रिकॉर्ड नहीं छोड़े तो हम लोग उनके बारे में कोई बहुत अच्छा अंदाजा नहीं लगा सकते। तो यहां से फिर वही बात निकल कर आती है कि बहुत से ऐसे ट्रेडिशंस हैं जिनके अपने पास रिटर्न रिकॉर्ड नहीं है, तो उनके sculptures को स्टडी ही नहीं किया जा सकता, या फिर अगर स्टडी किया भी गया तो उससे हम लोग सही निष्कर्ष पर निकल कर नहीं आ सकते। वजह, उन्होंने अपने रिटर्न रिकॉर्ड नहीं छोड़े। फिर वही बात घूमकर आ जाती है कि स्कल्पचर की स्टडी के लिए टेक्स्ट का नॉलेज होना जरूरी है, और किसी स्कल्पचर को सपोर्ट करने के लिए अगर आपके पास में टेक्स्ट नहीं है तो फिर इसका मतलब आप उसको या तो अच्छे से समझ नहीं पाओगे या फिर एग्जैक्टली आप उसको पूरी तरीके से समझ नहीं पाओगे। एक मजे की बात और भी आती है निकल के कि क्योंकि इन लोगों के बारे में अब हमको, हमारे पास कोई रिकॉर्डेड टेक्स्ट नहीं था कि अलग अलग पिलर्स पे आपको सरपेंट्स देखने के लिए मिल रहे थे, तो एक हिस्टोरियन आए थे जिनका नाम था जेम्स फर्ग्यूसन। इनको यही लगा था कि सांची जो था बेसिकली कोई एक सेंटर रहा होगा जहां पर सांपों की और पेड़ पौधों की जो है पूजा वगैरह की जाती थी, और ये इसलिए इन्होंने अजम्पशन निकाला क्योंकि ये बुद्धिस्ट ट्रेडिशंस वगैरह के साथ भी और बुद्धिस्ट लिटरेचर के साथ में भी बिल्कुल आपका फेमिलियर नहीं थे। तो फिर वही बात आ जाती है कि सिर्फ आप sculptures को देखकर चीजों को नहीं अंदाजा लगा सकते, आपके पास में बेसिक नॉलेज और बेसिक अंडरस्टैंडिंग sculptures की होना जरूरी। तो ये तो अभी तक हम लोगों ने जो आपका स्तूप और स्तूप पे आपको sculptures वगैरह देखने को मिल रहे हैं, पत्थर में जो उकेर उकेर के आपने कलाकृतियां और शिल्पकारी करी है उसमें जो हमको चीजें मिल रही हैं उसके बारे में बात करी। ये एकमात्र तरीका नहीं था जिसमें हम लोग आपका किसी पर्टिकुलर सीन को डिपेक्ट करके कोई स्कल्पचर वगैरह बना के या कोई आकृति उकेर करके अपनी बात कह रहे थे। इसके अलावा और भी आपके मेथड्स थे और भी तरीके थे जिसकी मदद से आप अपने आप को डिस्क्राइब कर रहे थे। तो अब जो दूसरे सिंबल्स और दूसरी जो इमेजेस वगैरह हैं, अब हम लोग उनके बारे में बातचीत करेंगे। उनकी मदद से हम लोग समझने की कोशिश करेंगे कि स्तूप के ऊपर जो शानदार नक्काशियां की गई हैं, जो इतने खूबसूरत खूबसूरत आपको तोरण द्वार देखने को मिल रहे हैं, इतनी शानदार sculptures वगैरह बनाए गए, इसके अलावा और क्या तरीका था जिसकी मदद से आप अपने आपको एक्सप्रेस कर रहे थे। बुद्धिज्म के बारे में कुछ एक्सप्रेस करना हो या कोई और चीज अगर एक्सप्रेस करनी हो तो उसके लिए और कौन से आर्ट के फॉर्म इस्तेमाल किए जा रहे थे। इसका जवाब आ जाता है पेंटिंग्स वगैरह। स्टोन के sculptures की बात की जाए तो ये क्योंकि पत्थर पे बनाए गए हैं, उकेरे गए हैं, तो समय की जितने थपेड़े पड़ते हैं, वक्त की जितनी आपकी एक के बाद एक लहर आती है, ये इसको बर्दाश्त कर गए और सर्वाइव कर गए। मगर दूसरे जो विजुअल मीन्स ऑफ कम्युनिकेशंस थे उस पास्ट के बारे में, उनके भी कुछ हमारे पास थोड़े बहुत एविडेंस या प्रमाण बचे हैं।
ऑब्वियसली बात है, पत्थर पे बनाई गई चीज कालांतर में लंबे वक्त तक टिकती है। इसकी जगह अगर आपने कहीं पे वुड पे कुछ बनाया है, पेपर पे कुछ बनाया है, तो उसका प्रिजर्वेशन थोड़ा सा ज्यादा मुश्किल होता है। मगर फिर भी आपको स्टोन के ऊपर जो sculptures देखने को मिले, उसके अलावा और भी जगहों पर आपको दूसरी तरीके से भी जो है ये आर्ट वगैरह आपको देखने को मिलता है और उसके तहत काफी सारी चीजों को एक्सप्रेस किया गया है। खास तौर पे पेंटिंग्स वगैरह की अगर आप बात कर लें तो उसमें भी जो है आप उसकी मदद से भी आपने उसका उस कालखंड में काफी सारी चीजों को कम्युनिकेट किया गया था और वो भी हमको जो है उस काल के बारे में काफी कुछ बताती हैं। सबसे शानदार एग्जांपल अगर आप पेंटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो अजंता की जो पेंटिंग्स हैं, महाराष्ट्र में जो आपको महाराष्ट्र में जो अजंता की केव्स हैं वहां पर जो पेंटिंग्स वगैरह बनाई गई हैं उससे आपको बहुत बढ़िया अंदाजा मिलता है, बहुत बढ़िया अंडरस्टैंडिंग मिलती है कि पेंटिंग्स वगैरह की मदद से किस तरीके से उस कालखंड को डिस्क्राइब किया गया है, किस तरीके से उस कालखंड की अलग-अलग बातों को कम्युनिकेट किया गया है। जनरली अगर अजंता की आप फोटोग्राफ्स की बात कर लें, अजंता की पेंटिंग्स की पेंटिंग्स की बात कर लें, ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा इसको। अजंता की पेंटिंग्स में जनरली जातक की कथाओं को जो है डिपिक्ट किया गया है। अजंता में जो भी पेंटिंग्स की गई हैं उसमें generally exceptions are always there, but जातक की कथाएं आपको एज सच देखने के लिए मिलती हैं। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि आर्टिस्ट ने यहां पर किस तरीके से पेंट किया हम लोग ये नहीं जानते, कैसे पेंट किया, किन रंगों का इस्तेमाल किया, अंदर उन पहाड़ियों को खोद के जहां पे सूरज की रोशनी नहीं जाती कैसे उसने पेंट कर दिया, हमें बिल्कुल अंदाजा नहीं है इस बात का। मगर इतना समझ में आता है उन पेंटिंग्स को देखकर कि आर्टिस्ट ने थ्री डी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया, वहां पे जो भी टेक्नोलॉजी लगाई है शेडिंग वगैरह की, उसकी मदद से थ्री डी क्वालिटी की जो है इमेज वगैरह बनकर तैयार होती है। तीन डायमेंशन की इमेज जो है आपको देखने के लिए मिलती है, या फिर इस तरीके की इमेज आपको देखने को मिलती है, जिस तरीके के कलर्स का इस्तेमाल हुआ है, जिस तरीके की शेडिंग हुई है, उससे अपने को इस तरीके की इमेजेस देखने को मिलती हैं कि वो थ्री डी अपीयरेंस या थ्री डायमेंशनल अपीयरेंस वगैरह देती हैं। ये पेंटिंग्स इतनी नेचुरलिस्टिक हैं कि आपको यकीन ही नहीं होता कि हजारों साल पहले इन पेंटिंग्स को बनाया गया। ऐसी पहाड़ियों के अंदर बनाया गया जहां सूरज की रोशनी नहीं जा रही है, और ऐसे रंगों का और ऐसी शेडिंग का इस्तेमाल कर कर बनाया गया जिसके बारे में हमको कख नहीं पता, कोई अंदाजा नहीं है कि किस तरीके से हुआ है, और ये अपने आप में एक मिस्ट्री है। मगर अजंता की पेंटिंग्स अपने आप में जबरदस्त एक एग्जाम्पल है कि आपके पत्थर के ऊपर बनाए गए sculptures के अलावा दूसरे भी विजुअल मोड्स थे कम्युनिकेशन के, जिसकी मदद से उस कालखंड के बारे में हमको बातें पता चलती हैं। कुछ फोटोग्राफ्स वगैरह देखते हैं। ये देखिए, ये एक बोधिसत्ता की फोटोग्राफ है, यहां पे बताया गया इनको बना के। ये पेंटिंग अब एक पहाड़ काट के या फिर एक आपको केव के अंदर देखने को मिलती है जहां पे सूरज की रोशनी दिन में भी नहीं जाती। कैसे किसी ने इस तरीके की पेंटिंग पेंट कर दी, हमारे पास जवाब नहीं है। टू बी फ्रैंक हमारे पास कोई जवाब नहीं है, मगर इस तरीके की पेंटिंग्स वगैरह बनाई गई हैं, जातक की कथाओं को डिस्क्राइब इस तरीके से किया गया है। और देखिए, ये देखिए, ये पेंटिंग वगैरह कितनी साफ, कितना फाइन तरीके से इसको बनाया गया, और क्योंकि केव के अंदर थी जहां पे दिन में रोशनी भी नहीं जाती, तो अगर लोग भी घुसे होंगे अंदर, शुरुआत में इन्वेडर्स वगैरह भी जो आए थे तो बहुत सी शायद तस्वीरें देख ही नहीं पाए होंगे। इस तरीके से ये तस्वीरें सर्वाइव कर गई। अब ये अजंता के अंदर बनाई गई तस्वीर है, इसको लियोनार्डो डी विंसी की किसी पेंटिंग के साथ कंपेयर कर लें, कहीं से कहीं तक उन्नीस नहीं बैठती, इक्कीस ही पड़ती है उसके ऊपर।
और देखें, ये भगवान बुद्ध और उनके साथियों को अलग अलग तरीके से दिखाया गया। ये देखिए, ये जो डिस्क्रिप्शंस वगैरह हैं, इस तरीके की पेंटिंग्स वगैरह जो हैं ये भी आपको एक इंडिकेशन देती हैं, ये भी आपको बताती हैं कि आ, किस लेवल पे जो है आपका मास्टरी जो है हासिल कर ली गई थी, किस लेवल पर जो है लोग जाकर फाइन आर्ट्स वगैरह कर रहे थे, और इनकी मदद से उस वक्त के कालखंड को समझने में, उस कम्युनिकेशन को समझने में, उस ट्रेडिशन को समझने में हमको मदद मिलती है। So with this we come to the end of session. आज के सेशन में हम लोगों ने जितने भी तरीके के आपके sculptures वगैरह थे उनको डिटेल में स्टडी किया है। नेक्स्ट जो आपका सेशन रहेगा उसमें हम लोग जो नए रिलीजियस ट्रेडिशंस वगैरह निकल कर आए थे उनके बारे में अपना डिस्कशन को कंटिन्यू करेंगे। So by that moment of time I would be taking your leave. खत्म करने के पहले आप लोग Magnet Brains की वेबसाइट पर जाइए, क्लास वन से लेकर क्लास 12 तक आपको सारा एजुकेशन फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे प्रोवाइड कराया जाता है। सारे वीडियोस वगैरह एकदम ऑर्डर्ड फैशन में यहाँ पे अरेंज किए गए हैं। जहां से भी आप शुरू करना चाहें, जिस भी टीचर को आप स्टडी करना चाहें, उसके वीडियोस वगैरह आपको देखने को मिल जाएंगे। बढ़िया, आप उनको पढ़ें, फ्री ऑफ कॉस्ट अच्छा नॉलेज गेन करें, अपने आप को इंप्रूव करें, बढ़िया इंसान बने। एंड जिस भी ऑब्जेक्टिव के साथ में आप जो भी सब्जेक्ट वगैरह पढ़ रहे हैं उसका नॉलेज गेन कर कर अपनी लाइफ में कुछ अच्छा करें। So on this note I would be calling it the day and concluding the lecture. ध्यान रखें, पॉजिटिव रहें, पढ़ते रहें। थैंक यू, जय हिंद।